Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2023 में। एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा दूसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जून महीने के एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल चीता के बारे में है। मैंने एक दफा आपको पहले भी बताया था कि चीते की चाल, बाज की नजर और बाजीराव की तलवार पे संदेह नहीं किया करते। यहां बात चीते की चाल की है, वो भारत में अब नहीं है क्योंकि 1951 में इसे ऑफिशियली एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। चीता ऐसा बताया जाता है कि अकबर के समय में इनकी संख्या भारत में 10,000 से ज्यादा हुआ करती थी। तो जो जहांगीरी में भी चीता का जिक्र मिलता है। यह भी बताते हैं कि अकबर ने शिकार के लिए इनको ट्रेन कर रखा था और उसके पास उसके खेमे में 1000 से ज्यादा चीता होते हैं। मैं आपको बता दूं कि चीता टाइगर और जो बाघ है उसकी तुलना में मैं आपको बता दूं कि चीता अपनी प्रजाति के अन्य जीवों जैसे कि शेर और बाघ की तुलना में कम हिंसक होता है और यही कारण है कि इसे आसानी से पाला भी जा सकता है। इसका बहुत मिसयूज हुआ है पास्ट में, इसका बहुत ज्यादा शिकार किया गया। यहां पर देखिए, ब्रिटिशर्स जब आए तो उन्होंने इसका शिकार काफी तेजी से बढ़ा दिया। उन्होंने इनफैक्ट चीता को मारने पे इनाम भी रख रखा था कि अगर कोई चीता को मारता है तो उसे इनाम दिया जाएगा। धीमे धीमे चीता मरते चले गए, कुछ रजवाड़ों के शौक के चक्कर में मरे और कुछ अंग्रेजों ने मार दिए। जो आखिरी तीन चीता थे उनके बारे में मान्यता है कि कोरिया जो एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था उसके महाराजा थे, छत्तीसगढ़ का वैसे प्रिंसली स्टेट था ये कोरिया, वहां के जो महाराजा थे उन्होंने आखिरी तीन चीतों का शिकार किया 1947 में या 48 के दौरान। उसके साथ उन्होंने फोटो भी क्लिक करवाई। उसके बाद हमें लगा कि चीता होंगे, काफी खोजा गया लेकिन मिले नहीं, तो फॉर्मली, फॉर्मली 1951 में इन्हें एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिया गया। शुरू में कोशिश ये की गई कि जब एक्सटिंक्ट हो गया तो फिर ये हुआ कि री इंट्रोड्यूस करते हैं, तो भारत में री इंट्रोडक्शन के लिए सबसे सूटेबल होते एशियन चीता। एशियन चीता उस समय ईरान में ही हुआ करते थे। ईरान से एशियन चीता को लाके भारत में री इंट्रोड्यूस करने का प्लान बना, लेकिन प्लान लंबा गया नहीं। फिर इंदिरा गांधी जी आई तो उन्होंने भी कोशिश की कि ईरान से चीता को भारत में लाके री इंट्रोड्यूस किया जाए। इन बिटवीन इंदिरा गांधी जी ने भारत में इमरजेंसी लगा दी और उसके बाद ईरान में शाह का तख्ता पलट हो गया। तो कुल मिला के दोनों ही देशों ने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फेस की। इसी के रिजल्टेंट ईरान से चीता भारत आ ना सके। उसके बाद जब भारत ने ईरान से डिमांड की कि चीता को भारत में लाया जाए तो ईरान में खुद ही चीता की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में एशियन चीता सिर्फ ईरान में ही पाए जाते हैं, वो जिनके लिए इंडिया भी एक सूटेबल हैबिटेट हो सकता था, जो हम ईरान से ले भी सकते थे। लेकिन ईरान में ये खुद ही क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वहां पर इनकी संख्या मुश्किल से 100 बची हुई है, उन्होंने खुद ही इनको नहीं छोड़ा है। तो इस स्थिति में ईरान हमें चीता बिल्कुल भी नहीं देगा। तो हमने विकल्पों की तलाश शुरू की। हमें लगा कि चलो एशियन चीता अगर हमें नहीं मिल रहा है तो हम लेकर आते हैं अफ्रीकन चीता और उसे इंडिया में री इंट्रोड्यूस करते हैं। तो इसी दिशा में प्लान बनाया गया कि हम साउथ अफ्रीका और नामीबिया से अफ्रीकन चीता लेकर आएंगे और उसे भारत के मध्य प्रदेश का जो श्योपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां के कूनो कालपुर, अ, कूनो पालपुर जो नेशनल पार्क है वहां पे इन्हें री इंट्रोड्यूस किया जाएगा।
तो अब ये जो काम है वो जल्दी ही होने वाला है। जल्दी ही हम साउथ अफ्रीका और नामीबिया से चीता लेकर आएंगे, जो कि अफ्रीकन चीता होगा, एशियन चीता नहीं होगा, और उसे हम कूनो पालपुर नेशनल पार्क में री इंट्रोड्यूस कर देंगे। चीता, जिसे एसिनोनिक्स जुबैटस कहा जाता है, ये बिग कैट स्पीसीज की एक ओल्डेस्ट प्रजाति मानी जाती है। काफ़ी और प्रजातियां हैं जिनमें से ये भी ओल्डेस्ट है। इनके एंसेस्टर्स का अगर आप हिस्ट्री ट्रेस करोगे तो ये पाँच मिलियन सालों से रह रहे हैं, मतलब मायोसीन एरा से ये एग्जिस्टेंस में है। इंसान जब तक डोमिनेट नहीं करते थे तब तक ये सुरक्षित थे। इंसानों के डोमिनेट करने के बाद इनकी प्रजाति खत्म होने लगी। चीता को दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला मैमल बताया जाता है, जो अफ्रीका और एशिया में रहते हैं। इनकी स्पीड 90 से 130 किलोमीटर पर आवर की होती है और 100 किलोमीटर की स्पीड तो ये विद इन सेकेंड्स अटेन कर लेते हैं। बहुत तेज दौड़ने वाले धावक होते हैं ये। बात करते हैं अफ्रीकन चीता की, जो अब हम इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट होते हैं एशियन चीता से। इनका कलर ब्राउनिश होता है और स्किन गोल्डन होती है, you can see this in the image. थोड़ा कलर डार्क होता है, थिकर होता है एशियन चीता का। इनके शरीर के ऊपर जो स्पॉट्स या लाइंस होती हैं, जो लाइंस इनके फेस पर होती हैं, यहाँ पे देखिए ये फेस पर एक लाइन दिख रही है, ये ज़्यादा डार्क होती है एशियन चीता की तुलना में। ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे लगभग हर जगह मिल जाएंगे, थाउजेंड्स में नंबर में वहाँ पे हैं, वहाँ पे बहुत कम संख्या इनकी नहीं है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये फिर भी वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल टू में है। एशियन चीता की बात करते हैं तो ये थोड़े से छोटे होते हैं अफ्रीकन चीता की तुलना में। इनका कलर येलोइश फॉन होता है, थोड़ा सा हल्का कलर होता है और जो बॉडी होते हैं उस पर फर पाए जाते हैं, स्पेसिफिकली नीचे के हिस्से पे बहुत सारे फर मिलेंगे। बाकी मैंने बता दिया कि ईरान में ही पाए जाते हैं, सौ से कम ही बचे हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, अपेंडिक्स वन में है, साइट्स के डब्ल्यूपीए शेड्यूल टू में है। यहाँ भी बात करते हैं कूनो नेशनल पार्क की। ये हेडिंग गलत है। कूनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, काफ़ी यूनिक डेस्टिनेशन है जो लोग घूमने जाना पसंद करते हैं, नेचर लवर्स हैं। हेल्दी पॉपुलेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी चीतल, सांभर, नीलगाय, वाइल्ड पिग, चिंकारा और कैटल्स की। वर्तमान में लेपर्ड और स्ट्रिप्ड हाइना दो बड़े कार्निवोर्स हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं। एक लोन टाइगर भी है जिसे रणथंभौर टाइगर रिजर्व से वहाँ पे शिफ्ट किया गया था। हमारा next article valley of flowers के बारे में है। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वैली ऑफ फ्लावर्स। इसे एक जून से टूरिस्ट के लिए ओपन कर दिया गया है। उत्तराखंड की एक बहुत ही प्राइम लोकेशन है, लोग घूमने जाना पसंद करते हैं। जो भी प्राकृतिक एरिया में फ्लावर्स वगैरह को देखना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी लोकेशन होती है। इसे उन्नीस सौ बयासी में एक नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। ये 87.50 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। 2005 में इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी डाल दिया गया। आगे बढ़ते हैं वैली ऑफ फ्लावर्स के इसी टॉपिक में।
वैली जो है इसे एक्सीडेंटली एक ब्रिटिश माउंटेनियर ने खोजा था, बॉटनिस्ट थे। हमें पता नहीं था कि हाँ कहीं पर इतनी खूबसूरत जगह है। फ्रैंक एस स्मिथ को वहाँ पर घूमने के दौरान 1931 में ये लोकेशन दिखी जहाँ पे बहुत सारे फ्लावर्स थे, उनकी बहुत सारी प्रजातियाँ थी। उनको बड़ा ही खूबसूरत लगा, बहुत ही अच्छा लगा। धीमे धीमे ये जानकारी पब्लिक डोमेन में आई कि हाँ एक लोकेशन है वैली ऑफ फ्लावर्स की जहाँ पे जो सीनिक ब्यूटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो वैली जो है वो आज 600 फ्लावरिंग फ्लावरिंग स्पीसीज को अपने आप में अकोमोडेट करता है। एक बहुत ही अनोखी प्रजाति है फूल की जिसे ब्रह्म कमल कहा जाता है। वो उत्तराखंड का स्टेट फ्लावर भी है। ब्लू पॉपी जिसे क्वीन ऑफ फ्लावर्स कहा जाता है उसे भी वहां देखा जा सकता है। रिच फॉनल डाइवर्सिटी भी है, आपको लेपर्ड, मस्क डियर और ब्लू शीप वहां दिख जाएंगे। ये आपको एक ट्रांजिशन जोन में मिलेगा जास्कर और ग्रेट हिमालय के। जो पार्क है वो टेम्परेट अल्पाइन जोन में पड़ता है। हमारा next article NTPC biodiversity policy के बारे में है। एनटीपीसी हमेशा से इस बात को लेकर कंसर्न रहता है कि वो अपनी प्रोजेक्ट्स में हमारी बायोडाइवर्सिटी या एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचाए। ये बहुत अच्छी बात है। उन्होंने अभी हाल ही में अपनी बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी 2022 को रिन्यू किया, जहां पर उन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव विजन और गाइडिंग प्रिंसिपल्स तैयार किए कि वो कैसे हमारी बायोडाइवर्सिटी को बचाएंगे। एनटीपीसी की जो एनवायरमेंटल पॉलिसी है वो बायोडाइवर्सिटी को सिक्योर करने को लेकर एक अच्छा इनिशिएटिव है, जहां पे वो एनवायरमेंटल और सस्टेनेबिलिटी की जो पॉलिसीज़ हैं उनके साथ अलाइन करते हैं खुद को और टारगेट्स अचीव करते हैं। क्या फीचर्स हैं इस पॉलिसी की? सबसे पहले तो एनटीपीसी ग्रुप में जो भी प्रोफेशनल्स हैं उन्हें एक साथ लाया जाएगा कि वो जो भी टारगेट इस पूरे सेक्टर के द्वारा तैयार किए गए हैं उनको अटेन करने में कंट्रीब्यूट करें। जो भी ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं वो ऐसे चलाए जाएं कि इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाया जाए। कंपनी एफर्ट करेगी कि बायोडाइवर्सिटी खोए ना, इसीलिए वो जब भी ऑपरेटिंग साइट्स चूज करते हैं तो बहुत ध्यान से चूज करते हैं। वो किसी भी ऐसे एरिया में अपने प्रोजेक्ट्स इंस्टॉल नहीं करते जहां पर एनवायरनमेंट को ज़्यादा लॉस हो। वो एक बैलेंस स्टैब्लिश करते हैं। ये बायोडाइवर्सिटी के कॉन्सेप्ट को मेन स्ट्रीम कर रहे हैं कि एनटीपीसी की वैल्यू चेन में इस चीज़ को तवज्जो दी जाए। ये प्रिकॉशनरी अप्रोच अपनाते हैं, मीन्स वही किसी भी ऐसी जगह पे अपनी प्रोजेक्ट्स मत लगाइए जहां पे एनवायरनमेंट को ज़्यादा नुकसान होता हो, उस चीज़ का ध्यान रखिए। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि ज्योग्राफिकल एरिया में किसी भी कौन से एक्शंस हैं जो बायोडाइवर्सिटी को थ्रेट पहुंचाते हैं। Global warming, fragmentation of habitat, invasion of alien species, promotion of vegetarianism. इसमें चौथा नहीं है, एक दो तीन है। आसान क्वेश्चन था। वेजिटेरियनिज्म बढ़ेगा तो लोग क्या करेंगे? पत्ते खाएंगे, और पत्ते खाएंगे तो क्या बायोडाइवर्सिटी खत्म हो जाएगी पत्ते खाने से? ऐसा नहीं होगा। वेजिटेरियनिज्म बायोडाइवर्सिटी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बहुत ही कॉमन सी बात है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल यूब्लेफेरिस पिक्टस के बारे में है। विशाखापट्टनम में गेको की इस प्रजाति को 2017 में खोजा गया था। गेको मतलब छिपकली की एक प्रजाति है। उस समय ऐसा लगा कि ये एक एग्जिस्टिंग प्रजाति का ही हिस्सा है। अभी साइंटिस्ट को ये पता चला कि नहीं, ये कोई एग्जिस्टिंग स्पीसीज का पार्ट नहीं है, ये ऑल टुगेदर एक नई स्पीसीज है।
यूब्लेफेरिस पिक्टस, जिसे पेंटेड लेपर्ड गेको भी कहा जाता है, बिकॉज ऐसा लगता है जैसे किसी ने इसको पेंट कर रखा है। इसे जर्नल इवोल्यूशनरी सिस्टमैटिक्स में अभी हाल ही में डिस्क्राइब किया गया। पहले सोच रहे थे कि ये ईस्ट इंडियन लेपर्ड गेको की ही प्रजाति है, बट अभी समझ में आया कि ये एक नई प्रजाति है जिसे आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के फॉरेस्ट में अब देखा जा सकता है। हमारा next article eco sensitive zones के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में डायरेक्ट किया है कि जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे कि national park, wild life sanctuary पूरे देश में, उनके चारों ओर एक किलोमीटर का जो एरिया होगा वो इको सेंसिटिव जोन होगा, और ये कंपलसरी है, ये मैंडेटरी है कि इसे रखना ही होगा। तो क्या होता है eco sensitive zone? Eco sensitive zone एक इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया होता है। लाइक आपने ये नेशनल पार्क बना दिया है, यहाँ पर आपने कई तरीके के रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए और इसके बाद बिल्कुल यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो आप ये इंश्योर नहीं कर पाएंगे ना कि यहाँ पे जो एक्टिविटीज चल रही हैं इसका प्रभाव यहाँ नहीं पड़ेगा। इसीलिए आपको कुछ एरिया तो इसके चारों ओर छोड़ना पड़ेगा ताकि एक बफर जोन क्रिएट हो जाए और यहाँ जो एक्टिविटीज हो रही हैं उसका प्रभाव इस प्रोटेक्टेड एरिया में ना पड़े। तो इको सेंसिटिव जोन वो एरियाज होते हैं जिन्हें ministry of environment forest and climate change notify करता है, प्रोटेक्टेड एरियाज जैसे कि नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के चारों ओर। ये कुछ शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करते हैं, एक बफर जोन की तरह काम करते हैं जहां पर एक्टिविटीज उतनी रिस्ट्रिक्टेड नहीं होती जितनी कि नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, लेकिन फिर भी उन्हें रेगुलेट तो किया जाता है। फर्दर ये ट्रांजिशन जोन बन जाता है हाई प्रोटेक्टेड एरियाज के बीच में और ऐसा एरिया जहां पर लेसर प्रोटेक्शन है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 में तो इको सेंसिटिव जोन इस शब्दावली का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इको सेंसिटिव जोन वैसे किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया के चारों ओर 10 किलोमीटर तक बनाए जा सकते हैं। अगर ऐसा लगता है कि जो एरिया है उसके बाद का भी इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट है तो इसे थोड़ा और भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन कम से कम 1 किलोमीटर का तो हो, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने अभी इंश्योर करने के लिए कहा। उन्होंने गाइडलाइन में ये बोला कि 1 किलोमीटर तक रहेगा। मान लीजिए कोई बातचीत चल रही है सेफ्टी जोन को लेकर कि कितना बनाना है, इस बातचीत के दौरान ऐसा नहीं होगा कि वहां पे कोई बफर जोन होगा ही नहीं या कोई इको सेंसिटिव जोन होगा ही नहीं। जब तक आप बातचीत कर, चल रही है कि कितना इको सेंसिटिव जोन बनाना है, तब तक सुप्रीम कोर्ट का जो 1 किलोमीटर वाला फॉर्मूला है ये इंप्लीमेंट हो जाएगा। उसके बाद आपको इसको बढ़ाना है तो बढ़ा लीजिए, 1 किलोमीटर तो कम से कम रहेगा रहेगा। ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क का एरिया है वहां पे माइनिंग को परमिट नहीं किया जाएगा। Further principal chief conservator of forest and home secretary जो स्टेट के हैं वो इस जजमेंट के कंप्लायंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, वो इसको इंप्लीमेंट करवाएंगे, उनकी जिम्मेदारी होगी। 2012 में प्रश्न आया था कि इनमें से कौन सा प्रोटेक्टेड एरिया है जहां पर बायोमास वहां के लोकल पीपल जो हैं, लोग हैं, उनको कलेक्ट करने को अलाउ नहीं किया जाता। So that is national park, यहाँ पे अलाउड नहीं है। तो इस नेचर के प्रश्न आते हैं, हर बार ही आ जाते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सारस क्रेन के बारे में है। गुजरात के विलेजर्स ने एक, एक एकड़ के लैंड को या फील्ड को या खेत को आर्टिफिशियल वेटलैंड में कन्वर्ट कर दिया ताकि वो सारस क्रेन के एक जोड़े ने जो अंडे ले किए हैं उन्हें बचा सकें। उनके खेत में सारस क्रेन ने दो अंडे लेकर दिए और वो नहीं चाहते थे कि ये अंडे खराब हो जाएं because वो उसमें खेती करने लग जाएं। तो उन्होंने ये फैसला किया कि वो इस खेत को एक वेटलैंड की तरह बना देंगे और ये देखेंगे कि ये जो अंडे हैं इनमें से जो सारस के बच्चे हैं वो निकल आए। तो वो उसमें पानी भरते रहते हैं और देखभाल करते रहते हैं कि वहाँ पर कोई ऐसा जीव ना आ जाए, जंगली या दूसरा कोई जीव जो उन अंडों को नुकसान पहुँचाए। तो इस तरीके से कंजर्वेशन का बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल है जहाँ पर विलेजर्स सेंसिटिविटी दिखा रहे हैं इस जो जीव है जो कि बहुत ज़्यादा संख्या में नहीं बचे हैं उनके प्रति। सारस क्रेन, जिन्हें एंटीगोन एंटीगोन कहा जाता है, ये नॉन माइग्रेटरी क्रेन है। काफ़ी बड़ा पक्षी है लेकिन माइग्रेट नहीं करता है। ये जो साउथ एशिया का ओपन वेटलैंड है या फिर साउथ ईस्ट एशिया में जो सीजनल वेटलैंड बनते हैं वहाँ पर पाए जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया का जो वेटलैंड वाला एरिया है जहाँ पे यूकेलिप्टस खूब सारे हों वहाँ पर भी ये क्रेन पाया जाता है। फर्दर देखिए, ये टॉलेस्ट फ्लाइंग बर्ड है, मतलब काफ़ी ऊंचा होता है और उड़ सकता है। शुतुरमुर्ग भी सबसे बड़ा बर्ड है बट वो उड़ नहीं पाता है। ये जब खड़े हो जाएं तो इनकी लंबाई आपको 152 से 156 सेंटीमीटर के आसपास मिलेगी और अपने विंग स्पैन के साथ तो ये 240 सेंटीमीटर तक पहुंच जाते हैं। फर्दर आप इन्हें बाकी क्रेन से इस लिहाज से अलग कर पाएंगे कि इनके बॉडी का पूरा कलर ऑलमोस्ट ग्रे होता है और इनके सिर का जो हिस्सा होता है या गर्दन का वो लाल कलर का होता है। आप इस इमेज में देखिए, ये हिस्सा देखिए आपको रेड कलर का दिख रहा है ना, ये एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर होता है इनके लिए। शेड्यूल 4 में है wild life protection act of 1972 के। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, इनका हैबिटेट खत्म हो रहा है। अब ये कंडीशन आप देख लीजिए कि उन्हें खेतों में अपने अंडे ले करने पड़ रहे हैं, इन्हें नेचुरल वेटलैंड नहीं मिल रहे हैं, तो ये तो समझ में आ रहा है कि इनका जो हैबिटेट है वो खत्म हुआ है, जिसकी वजह से इन्हें नुकसान हो भी रहा है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पुनीत सागर अभियान के बारे में है। नेशनल कैडेट कॉर्प्स यानी कि एनसीसी ने लॉन्च किया है पुनीत सागर अभियान। एनसीसी के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑब्जेक्टिव ये है कि जो समंदर के किनारे हैं, बीच का एरिया है, सी शोर है, वहाँ पर उस वहाँ पे सफाई की जाए, जो प्लास्टिक या वेस्ट है उसको क्लीन किया जाए, लोगों को अवेयर किया भी किया जाए कि समंदर के किनारे के एरिया को पोल्यूट ना किया जाए। इसके बाद इसके माध्यम से जो स्वच्छ भारत का एक ऑब्जेक्टिव है हम उसे अटेन कर पाएंगे। एनसीसी की बात करते हैं तो इसे 1948 में स्टैब्लिश किया गया था एच एन कुंजरू कमेटी की रिकमेंडेशन पे। इस कमेटी ने रिकमेंडेशन 1946 में दी थी। ये दुनिया का सबसे बड़ा uniform youth volunteer service organisation है। कॉलेजेस के समय से ही इन्हें बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाती है और आर्म फोर्सेस की फंक्शनिंग को भी समझाया जाता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल रिबन वीड के बारे में है। रिबन वीड ये दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट है जिसे अभी हाल ही में डिस्कवर किया गया ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट कोस्ट पे। ये ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया का ऑस्ट्रेलिया का वेस्टर्न कोस्ट। यहाँ पर बेसिकली अगर हम देखते हैं तो ये जो प्लांट है काइंड ऑफ सी ग्रास है, जिसे यहाँ पे शार्क बे में खोजा गया है। शार्क बे का जो एरिया है वेस्टर्न कोस्ट पे, वहीं पर इस ग्रास को खोजा गया है। अभी दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट है, लेकिन अभी तक खोजा नहीं गया था। कितना आयरॉनिकल है ना, मतलब इतना बड़ा प्लांट है, ये इतना बड़ा प्लांट है कि 180 किलोमीटर में फैला हुआ है और ये 4500 सालों से यही है। मतलब इसका जो ओरिजिन है बताया जा रहा है कि ये इंडस के समय पे रहा होगा, 4500 साल पहले ये ओरिजिनेट हो गया होगा, लेकिन अभी तक हमें इसके बारे में पता नहीं था। अब ये कैसे हुआ? हमें क्या लगता था कि ये एक मिडो है, यानी कि घास का मैदान है जहां पर खूब सारी ग्रासेस हैं। हमें ये नहीं पता था कि ये 180 किलोमीटर में फैला हुआ एक ही ग्रास है, बस इसकी ये अलग-अलग शाखाएं हैं। तो जमीन के नीचे इसके रूट्स फैले हुए हैं और उन्हीं रूट्स पर ये जो इसकी, इसके जो तने हैं या ग्रासेस जो हैं वो निकले हुए हैं। हमें क्या लगता था ये पूरा मिडो है, घास का मैदान है जहां खूब सारी सी ग्रासेस हैं। अभी समझ में आया कि ये सी ग्रासेस है ही नहीं, मतलब बहुत सारी नहीं है, ये तो एक ही है। रिसर्चर्स रिसर्च करने गए, अलग अलग जगह से सैंपल लिए गए, सब जगह सेम ही मिला। तब उन्हें उत्सुकता हुई, तब पता चला कि ये तो एक ही ग्रास है। इसमें जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो बाकी प्लांट्स की तुलना में दो गुने होते हैं। ये 35 सेंटीमीटर पर ईयर, पर ईयर के बेसिस पे बढ़ता रहता है और 20,000 हेक्टेयर में फैला हुआ है। जैसे इसकी लेंथ की हम बात कर रहे हैं तो इसकी लेंथ जो है वो 180 किलोमीटर में है। मतलब आप मुंबई से पुणे तक इस पूरी ग्रास को फैला दो, ये एक ही पेड़ है या एक ही पौधा है, you can say. यहां पर देखिए, अ, 20,000 हेक्टेयर में ये पूरा फैला हुआ है। अगर ये दुनिया का सबसे बड़ा पौधा है रिबन वीड, तो इसके बाद दूसरे नंबर पे क्या आता है? दूसरे नंबर पे एक क्लोनल कॉलोनी आती है क्वेकिंग एस्पेन ट्री की, जो ऊता में है अमेरिका में। ये 43.6 हेक्टेयर्स में फैला हुआ है। ये ऐसे एक कॉलोनी टाइप होती है पेड़ों की, इस तरीके से ये एक ही होते हैं, मतलब इनके रूट्स कनेक्टेड होते हैं और ये बहुत बड़े एरिया में फैले रहते हैं। इंडिया में जो सबसे बड़ा प्लांट है या पेड़ है वो कौन सा है? That is great banyan tree, जो कि हावड़ा के बोटेनिकल गार्डन में है, 1.41 हेक्टेयर में फैला हुआ है। ये कुछ ऐसा है, एक दफ़ा मुझे यहाँ जाने का मौका मिला था तो काफ़ी बढ़िया है। आप जाओगे तो वहाँ पे आपको बनियान पेड़ की जो शाखाएं होती हैं वो लटकती हैं, ज़मीन को पकड़ने के बाद वो एक रूट की तरह वर्क करने लगती हैं, जो उस पेड़ को स्टेबिलिटी दे देते हैं। यही कारण है कि बनियान ट्री बहुत ज़्यादा बड़े एरिया में फैला हुआ है। आप यहाँ जा भी सकते हो, थोड़ा सा इसको अच्छे तरीके से देख भी सकते हो if you wish to go, अगर कभी जाने का मौका मिले तो। हमारा next article environment performance index के बारे में है। हाल ही में एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 जारी किया गया। इसमें जो इंडिया के बारे में कहा गया, इस पर इंडिया ने बहुत ही सख्त आपत्ति जताई। इंडिया ने इस पूरी रिपोर्ट का खंडन किया। उन्होंने कहा ये पूरा जो इंडेक्स है ये बायस्ड मैट्रिक्स पर बेस्ड है और इसमें जो वेट्स डिसाइड किए गए हैं वो भी बायस्ड हैं। गवर्नमेंट ने इसे पूरी तरीके से अनसाइंटिफिक बताया है। अगर मैं आपको इस पूरी रिपोर्ट का रिजल्ट बताऊं तो आप भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड ही फॉलो करेंगे और निश्चित तौर पे ये कह देंगे कि इस परफॉर्मेंस इंडेक्स में कही गई बात पूरी तरीके से बकवास ही है। 180 देशों को इवैल्यूएशन में लिया गया है और इंडिया को रैंक दी गई है 180वीं।
आप यहाँ पे ये कह सकते हैं कि ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो बोल रहा है वो उसके खुद के कान में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। मतलब दुनिया में इतने सारे देश हैं जहाँ पे इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस बहुत ही बेकार स्थिति में है और इंडिया पिछले कई सालों में कम से कम इस फ्रंट पे बहुत अच्छा काम कर रहा है। उसके बाद आप 180 देशों के इवैल्यूएशन में इंडिया को 180 नंबर पे रखें, ये तो पूरी तरीके से निरर्थक होगा। इनके पैरामीटर्स में जो इंडिया को रैंक किया गया है अलग-अलग पैरामीटर्स पे, वो भी जस्टिफाइड नहीं है। इसलिए इंडिया ने इस रिपोर्ट का पूरी तरीके से खंडन करते हुए इसे कंप्लीटली अनसाइंटिफिक डिक्लेयर किया है। ईपीआई एक बाइनियल इंडेक्स है, दो साल में एक दफा आता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे निकालता है। इस दफा उन्होंने ये रिपोर्ट निकालते हुए कोलैबोरेशन भी किया है Yale Center for Environmental Law and Policy के साथ और Columbia University Center for International Earth Sciences Information Network के साथ। तो ये जो कलाकारी है ये इन तीन लोगों ने मिलकर करी है। यहाँ पे देखिए 2022 का जो ईपीआई है ये ज्वाइंट प्रोजेक्ट है, ये Yale Center Columbia Earth Institute का, वो तो बता दिया मैंने। 40 परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स इसमें हैं 11 इशू कैटेगरीज में, जहां पे 180 देशों को उनके climate change performance, environmental health and ecosystem vitality के बेसिस पे मेजर किया गया। फाइंडिंग्स में डेनमार्क को इन्होंने टॉप पे रखा, इंडिया को इन्होंने वन एटीएथ नंबर पे रखा हुआ है। और पिछले साल यानी कि 2020 में जो इंडिया की रैंकिंग थी, पिछले दो साल में एक दफा होता है, 2020 में रैंकिंग आई थी, तो एक सौ अड़सठवां नंबर इंडिया का था। पड़ोसी देशों में देखिए किसके पास क्या रैंक है। अफगानिस्तान को इन्होंने इक्यासीवें नंबर पर रखा हुआ है, पाकिस्तान को 176 पे, श्रीलंका को 132 पे, बांग्लादेश को 177 पे, चाइना को 160 पे और नेपाल को 162 पे और इंडिया को 180 पे, जो कि डेफिनेटली रिडिकुलस है। तो आर्टिकल क्लियोनॉइडिस फैंटास्टिकस के बारे में है। ये एक जाइंट टॉर्टोइज है जिसका नाम है क्लियोनॉइडिस फैंटास्टिकस। एक समय ये माना जा रहा था कि ये प्रजाति एक्सटिंक्ट हो चुकी है, यानी कि धरती से समाप्त हो चुकी है, लेकिन 2019 में इन्हें वापस से डिस्कवर किया गया। इस डिस्कवरी को अभी हाल ही में वेरीफाई किया गया है and that is the reason कि they are in the news. Cleonoides fantasticus. अगर कोई भी ऐसा जीव है जो एक्सटिंक्ट हो गया है या एक्सटिंक्ट होने के बाद फिर से रीडिस्कवर हुआ है, तो वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक जाइंट टॉर्टोइज है जिसे कॉमनली फर्नांडा कहा जाता है। फर्नांडा इसलिए इसलिए नाम दिया जाता है because ये फर्नांडिना जो आइलैंड है, जो गैलापागोस आइलैंड का हिस्सा है, वहां पर डिस्कवर किया गया था। इसे गैलापागोस जाइंट टॉर्टोइज भी कहा जाता है। फर्नांडिना आइलैंड से ये अपना नाम फर्नांडा डिराइव करता है। ये बात तो मैंने आपको बता ही दी। आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड और पॉसिबली एक्सटिंक्ट है। इस स्पीसीज के बारे में हमारे पास जो भी जानकारी थी वो एक सिंगल इंडिविजुअल की वजह से ही थी, जिसे हमने 1906 में खोजा था और अभी हाल ही में इनकी रीडिस्कवरी हुई है 2019 में। ये टॉर्टोइज बहुत लंबा स्विम नहीं कर सकते, मतलब अगर इन्हें एक आइलैंड से स्विम करके दूसरे आइलैंड पे जाना हो तो ये नहीं जा सकते।
Chelonoidis fantasticus, tortoise can't swim from one island to another. इस लिहाज से आप ये कह सकते हैं कि क्या कछुआ बनेगा ऋतु। अब देखिए, वो जीव जो बहुत तेजी से दौड़ लेते हैं, वो जीव जो हवा में बहुत ऊंचाई पे उड़ लेते हैं, इंसान उन्हें तो छोड़ता नहीं, उन्हें भी मार देता है। अब ये बेचारा कछुआ तो एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पे भी नहीं जा पाता, तो आपको लगता है कि ये बचेगा, इसको तो वैसे ही मार देंगे। लेकिन फिर भी देखिए, कई दफ़ा ये एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पर आपको जाते हुए या मिल जाएंगे। अगर कोई बहुत बड़ा स्टॉर्म आया तो उसके बहाव में ये पहुंच जाते हैं, या कई बार जो सी फेरर्स होते थे पास्ट में, वो भी इस कछुए को एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पर लेके चले जाते थे। So that was the practice जिससे ये एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पर पहुंचते थे, बाकी ये तैर के नहीं जाते, इनको अच्छा नहीं लगता शायद। जो फर्नांडिना आइलैंड है उसकी बात करते हैं तो ये थर्ड लार्जेस्ट और यंगेस्ट आइलैंड है गैलापेगोस आइलैंड का, और काफ़ी पश्चिम में है। इक्वाडोर के वेस्ट में आपको ये मिलेगा पैसिफिक ओशन में। देखिए ये जो लोकेशन है स्पॉट की गई है, ये यहाँ पे कई सारे आइलैंड्स हैं ग्रुप में। जो आइलैंड है वो गैलापेगोस हॉटस्पॉट के थ्रू ही बना हुआ है। ये एक एक्टिव शील्ड वॉल्केनो है जो काफ़ी रिसेंटली इरप्ट होना शुरू हुआ, तो इस लिहाज से जो आइलैंड है वो यंग है, बहुत पुराना नहीं है। अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन है, सिमिलर क्वेश्चन है, मतलब जीवों पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मामला है। तीन एनिमल्स के नाम है, आपसे पूछा गया है कि कौन खुद को बचाने के लिए प्रेडेटर्स से खुद को रोल कर लेता है, घुमा लेता है, एक गेंद की तरह बन जाता है। तो सही जवाब है हेजहॉग और पेंगोलिन। तो पेंगोलिन यहाँ पे है और हेजहॉग यहाँ पे है। ये खुद को ऐसे रोल कर लेते हैं तो जो प्रेडेटर्स होते हैं वो इनके ऊपर हमला नहीं कर पाते। सो आंसर is D. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नीली झील के बारे में है। दिल्ली की सरकार ने अभी ये मन बना लिया है कि जो असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में एक नीली झील है उसे इको टूरिज्म हब के तौर पे डेवलप किया जाए। काफ़ी बड़ी और हिडन झील रही, काफ़ी जो घना एरिया है असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का वहाँ पे लोकेटेड है। इसे ही इको टूरिज्म हब के तौर पे डेवलप करने का प्लान है। यहाँ पे हमें step seating facility, amphi theatres मिलेंगे। एम्फी थिएटर एक प्रकार का एक पवेलियन जैसा होता है जहाँ पे लोग बैठते हैं। Selfie point, toilet, three D animal exhibits और पार्किंग, ये सब चीज़ें वहाँ पे डेवलप की जाएंगी। बम्बू और अदर इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल डेकोरेशन के तौर पे किया जाएगा। ई व्हीकल्स इस्तेमाल किए जाएंगे फेरी के लिए। असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ये साउथ दिल्ली रिज सेक्शन में लोकेटेड है, दिल्ली हरियाणा के बॉर्डर पे। सेंचुरी जो है वो लास्ट सर्वाइविंग रेमिनेंट है दिल्ली हिज जो रिज हिल रेंज है उसका, और सेमी एरिड फॉरेस्ट हैबिटेट है, ठीक है। फर्दर यहाँ पे आपको तेईस स्पीसीज मैमल्स की, दो सौ बावन बर्ड्स की, अट्ठाईस रेप्टाइल्स की और अट्ठाईस बटरफ्लाई बटरफ्लाइज की स्पीसीज मिल जाएंगी। एनिमल्स की बात करें तो कई सारे एनिमल्स मिलेंगे, नाम ले लेता हूँ आपको सारे याद तो नहीं रहेंगे। Those are leopard, jackal, palm civet, black naped hare, grey mongoose, ruddy mongoose, striped hyena, hog deer, black buck, spotted deer, wild boar, langur, ये सब यहाँ मिलेंगे। इसके आसपास कई सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस भी हैं जैसे कि सूरजकुंड और अनंगपुर डैम, ये दोनों हरियाणा में हैं।
तुगलकाबाद फोर्ट और आदिलाबाद रूइंस ये दिल्ली में है और छतरपुर टेम्पल ये दिल्ली में है। ये इसके आसपास की हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल नीली झील के बारे में है। दिल्ली की सरकार ने अभी ये मन बना लिया है कि जो असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में एक नीली झील है उसे इको टूरिज्म हब के तौर पे डेवलप किया जाए। काफ़ी बड़ी और हिडन झील रही, काफ़ी जो घना एरिया है असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का वहाँ पे लोकेटेड है। इसे ही इको टूरिज्म हब के तौर पे डेवलप करने का प्लान है। यहाँ पे हमें स्टेप सीटिंग फैसिलिटी, एम्फी थिएटर्स मिलेंगे। एम्फी थिएटर एक प्रकार का एक पवेलियन जैसा होता है जहाँ पे लोग बैठते हैं। Selfie point, toilet, three D animal exhibits और पार्किंग, ये सब चीज़ें वहाँ पे डेवलप की जाएंगी। बम्बू और अदर इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल डेकोरेशन के तौर पे किया जाएगा। ई व्हीकल्स इस्तेमाल किए जाएंगे फेरी के लिए। असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ये साउथ दिल्ली रिज सेक्शन में लोकेटेड है, दिल्ली हरियाणा के बॉर्डर पे। सेंचुरी जो है वो लास्ट सर्वाइविंग रेमिनेंट है दिल्ली हिज जो रिज हिल रेंज है उसका, और सेमी एरिड फॉरेस्ट हैबिटेट है, ठीक है। फर्दर यहाँ पे आपको तेईस स्पीसीज मैमल्स की, दो सौ बावन बर्ड्स की, अट्ठाईस रेप्टाइल्स की और छियासी बटरफ्लाई बटरफ्लाइज की स्पीसीज मिल जाएंगी। एनिमल्स की बात करें तो कई सारे एनिमल्स मिलेंगे, नाम ले लेता हूँ आपको सारे याद तो नहीं रहेंगे। Those are leopard, jackal, palm civet, black naped hare, grey mongoose, ruddy mongoose, striped hyena, hog deer, black buck, spotted deer, wild boar, langur, ये सब यहाँ मिलेंगे। इसके आसपास कई सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस भी हैं जैसे कि सूरजकुंड और अनंगपुर डैम, ये दोनों हरियाणा में हैं। तुगलकाबाद फोर्ट और आदिलाबाद रूइंस ये दिल्ली में है और छतरपुर टेम्पल ये दिल्ली में है। ये इसके आसपास की हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं।
हमारा next article air quality life index के बारे में है। एनवायरनमेंट को लेकर हम सचेत होते नहीं हैं जब तक हमें यह समझ में ना आए कि इससे हमारी जान खतरे में है। एयर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स यही बताता है कि जो एयर पोल्यूशन है वो कैसी हमारी जान को खतरा पैदा कर रहा है। इसे प्रोड्यूस किया जाता है एनर्जी पॉलिसी इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में है, एपिक के द्वारा। तो यहां पर देखिए, लिंक किया जाता है एयर क्वालिटी को या एयर पोल्यूशन को ह्यूमन लाइफ के साथ, कि अगर आप एयर पोल्यूशन फैलाते हैं तो जीवन पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को ये कितना घटा रहा है। इसके माध्यम से जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें कौन से कदम उठाने हैं, जो कदम अभी तक उठाए गए हैं वो कितने कारगर हैं और कौन से ऐसे कदम और उठा के वो लोगों की लाइफ एक्सपेक्टेंसी या जीवन को बढ़ा सकते हैं। फाइंडिंग्स में ये मिला कि ग्लोबल लेवल पे पोल्यूशन की वजह से लाइफ एक्सपेक्टेंसी 2.2 इयर्स घटी है। अगर लोग 60 साल जीने वाले थे तो अब वो 57.8 इयर्स ही जिएंगे। ये सिचुएशन इंडिया में ज़्यादा खराब है अगर आप कंपैरिजन करें तो। देखिए कुछ और कंपैरिजन यहाँ पे दिया गया है, इंडिया पे पहुंचेंगे पहले वो देखिए। 2.2 ईयर की लाइफ एक्सपेक्टेंसी का कम होना ड्यू टू एयर पोल्यूशन, ये उतना ही है जितना स्मोकिंग से कम होता है। अल्कोहल यूज से जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होती है ये उसका तीन गुना ज़्यादा है अल्कोहल यूज और अनसेफ वाटर के। एच आई वी एड्स से जो खतरा होता है जान को, लाइफ एक्सपेक्टेंसी जितनी उससे कम होती है, ये उसका छह गुना ज़्यादा है। और कॉन्फ्लिक्ट और टेररिज्म में जो जाने जाती हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी उससे जो कम होती है उसका 89 टाइम्स ज़्यादा है। मतलब एयर पोल्यूशन कम खतरनाक नहीं है। इंडिया की बात करें तो इंडिया की सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब है। एयर पोल्यूशन यहाँ पे काफ़ी सीवियर है। यहाँ पर ही लाइफ एक्सपेक्टेंसी को पाँच साल कम कर दे रहा है। अगर कोई व्यक्ति साठ साल जीने वाला था तो इस पोल्यूशन में रहने के बाद वो केवल पचपन साल ही जी पाएगा। इंडिया में Delhi most polluted mega city रही है वर्ल्ड में। यहाँ पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी दस साल तक कम हुई है। अगर ये एयर पोल्यूशन का लेवल ऐसा ही चला और वर्ल्ड यहाँ पर जो लेवल है, करंट जो एयर पोल्यूशन का लेवल है वो बना रहा, तो दिल्ली में रहने वाले लोग जो साठ साल का जीवन जी सकते थे वो महज पचास साल में ही अपनी जान गंवा देंगे due to this air pollution. मतलब एयर पोल्यूशन की सीवियरिटी को समझने का इससे अच्छा तरीका हो नहीं सकता। यहाँ पे जो भी गाइडलाइंस है डब्ल्यू एच ओ की उनको जरूर से फॉलो किया जाना चाहिए, नहीं तो ये एयर पोल्यूशन जान लेना शुरू कर देगा और लोगों के जीवन स्तर को घटा देगा।
आर्टिकल सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में है। सिंगल यूज और मल्टी यूज प्लास्टिक के बारे में मे भी आप जानते हो। कुछ प्लास्टिक के सामान ऐसे होते हैं जिन्हें एक बार इस्तेमाल करने के बाद आप फेंक देते हैं। प्लास्टिक का चम्मच, कोई स्ट्रॉ या फिर कोई और आइटम हो सकता है, कोई प्लास्टिक की गिलास हो गई, कोई डिस्पोजेबल आइटम हो गया। यहाँ पर देखिए ये जो आइटम्स होते हैं ये चूंकि एक ही बार इस्तेमाल में होते हैं तो एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा पोल्यूट करते हैं। कुछ आइटम्स होते हैं पानी की टंकी, बाल्टी, जिन्हें आप बार बार इस्तेमाल करते रहते हैं तो उसमें बहुत समस्या नहीं होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी हाल ही में सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन कर दिया है। ये बैन एक जुलाई से एप्लीकेबल रहेगा। एक जुलाई 2022 के बाद से सिंगल यूज़ प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। इनकी manufacturing, import, stocking and distribution, sale, use सब कुछ बैन होगा, जिसमें पॉलिस्टरीन भी शामिल होगा। फर्स्ट ऑफ जुलाई 2022 इज द डेट, याद रखिएगा। सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में कुछ बेसिक बातें समझते हैं। मिंड्रो फाउंडेशन रिपोर्ट, इनका क्या कहना है सिंगल यूज प्लास्टिक के बारे में? सिंगल यूज प्लास्टिक जो है वो जो भी प्लास्टिक ग्लोबली प्रोड्यूस किया जाता है उसका वन थर्ड कवर करता है। इनमें से 98% फॉसिल फ्यूल से बनाए जाते हैं, काफ़ी ड्यूरेबल होते हैं, लंबे समय तक एनवायरनमेंट में रह, बने रहते हैं और पोल्यूट करते हैं। इंडिया उन टॉप टेन कंट्रीज, टॉप हंड्रेड कंट्रीज में आता है जो single use plastic waste generate करते हैं, और इन टॉप हंड्रेड कंट्रीज में हमारी रैंक 94 है। Top three Singapore, Australia and Oman है। इंडिया डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो करता है सिंगल यूज प्लास्टिक का, जिसे आप शॉर्ट में एस यू पी भी बोल सकते हैं, that is about eight million metric ton. हम 2.9 मिलियन मीट्रिक टन का इंपोर्ट भी करते हैं।
क्योंकि जो हम प्रोड्यूस करते हैं उतने से हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं हो पाती। इंडिया का जो पर कैपिटा जनरेशन है सिंगल यूज़ प्लास्टिक का, that is about four K G. मतलब हम और आप भी चार के जी सिंगल यूज़ प्लास्टिक के इस्तेमाल के लिए और उसे कचरे में तब्दील करने के लिए जिम्मेदार हैं। जो लार्जेस्ट शेयर है सिंगल यूज़ प्लास्टिक का, दैट इज़ ऑफ पैकेजिंग। चीज़ों को पैक करने में बहुत बड़ी स्केल पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे उसकी अनपैकिंग की जाती है वो सिंगल यूज़ प्लास्टिक कचरा बन जाता है। 95% जो सिंगल यूज़ बिलोंगिंग्स हैं उसमें toothpaste, shaving cream, frozen foods, इनको कवर करने में जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक इस्तेमाल किया जाता है वो कचरा बन के सामने आ जाता है। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड यानी कि सीपीसीबी ने अनाउंस किया है कि इन सभी प्रोडक्ट्स पे जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक इस्तेमाल होता है वो बैन होगा। That is earbud, balloon stick, candy and ice cream के स्टिक्स, कटलरी आइटम्स जिसमें plates and all, cups, glasses, fork, spoon, knives, trays, ये सब आ जाते हैं। Sweet boxes, invitation cards, cigarette packs, PVC banners जो एडवर्टीजमेंट के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं जो 100 माइक्रोन से कम मोटे हैं, एंड पॉलिस्टरीन जो डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये सब बैन होगा। पॉलीथीन बैग्स के बैन को लेकर क्या बातें हैं समझिए। मिनिस्ट्री ने कुछ पॉलीथीन बैग्स को तो ऑलरेडी बैन कर रखा है, कुछ का मामला यहाँ उनकी मोटाई से है। देखिए, जो प्लास्टिक मोटे होते हैं उन्हें रिसाइकिल करना आसान होता है, वो थोड़े महंगे होते हैं तो उनका इस्तेमाल भी कम होता है। लेकिन अगर प्लास्टिक बहुत पतला है तो एक तो वो सस्ता होगा, ज़्यादा इस्तेमाल किया जाएगा, और दूसरा उसे रिसाइकिल करना भी मुश्किल होगा। सितंबर 2021 से ही कोई भी ऐसा प्लास्टिक बैग जो 75 माइक्रोन से कम का है उसे बैन कर दिया गया। पहले ये 50 माइक्रोन था, इस लिमिट को 75 कर दिया गया। फर्दर दिसंबर 2022 तक जो लिमिट है उसको एक्सटेंड करके 120 माइक्रोन कर दिया जाएगा। मतलब जो भी पॉलीथीन बैग्स इस्तेमाल होंगे उनकी मोटाई 120 माइक्रोन से ज़्यादा होनी चाहिए, ताकि वो थोड़े महंगे हों, उनका कम इस्तेमाल किया जाए, फर्दर उन्हें रिसाइकिल करना भी आसान हो। सैचेट्स, जिन्हें आप छोटे बैग या पैकेट बोल सकते हैं, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 के अनुसार इन पर पूरी तरीके से बैन होगा। ये वो प्लास्टिक मटेरियल हैं जो छोटे-छोटे पैकेट्स में आते हैं, जैसे गुटखा, पान मसाला, टोबैको, इनके छोटे-छोटे पैकेट्स होते हैं। कई बार इन छोटे पैकेट्स में आपको शुगर यानी कि चीनी के जो, अ, क्यूब्स हैं वो भी मिलते हैं। ये सभी जो प्लास्टिक के पैकेट्स होते हैं ये बहुत बड़े स्केल पे पोल्यूशन फैलाते हैं। एक बार आपने उन पैक्स का इस्तेमाल किया, वो कचरा बन गए, तो हम उन्हें भी रोकेंगे। इसे कौन मॉनिटर करेगा कि ये जो बैन है उसे इंप्लीमेंट किया जाए? सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से CPCB, central pollution control board, वो इसे मॉनिटर करेगा, और राज्यों में स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इस प्रकार के इंप्लीमेंटेशन के लिए जिम्मेदार रहेगा। पेनल्टी की बात करते हैं। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 में जो पेनल्टी के प्रावधान है वही इंप्लीमेंट होंगे। अगर कोई इस बैन को नज़रअंदाज करता है तो उसे 5 साल तक की जेल हो सकती है या 1 लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है, या फिर दोनों भी हो सकता है। तो आपने देखा कि इस कानून को सख्ती से लागू करने की योजना भी बनाई गई है। देखिए इस प्रकार के क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं पास्ट में। माइक्रोप्लास्टिक पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
Where there where is there a great concern about the microbeads जो एनवायरनमेंट में रिलीज किए जाते हैं, इसके लेकर, इसको लेकर क्या बहुत ज़्यादा कंसर्न है? 2019 का ये प्रश्न है। माइक्रोबीड्स जो होते हैं वो प्लास्टिक के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं। इसका सही जवाब था ए, ये हार्मफुल होते हैं मरीन इकोसिस्टम के लिए। कई सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में इन प्लास्टिक के टुकड़ों का इस्तेमाल किया जाता है। जब वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल हो जाते हैं तो ये पानी के माध्यम से बहकर समंदर में, तालाबों में, नदियों में चला जाता है, जहाँ के मरीन एनिमल्स के लिए ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। यही प्रश्न 2019 में आया था। तो प्लास्टिक के टुकड़े या प्लास्टिक को लेकर प्रश्न पूछे गए हैं तो दोबारा भी पूछा जा सकता है। हमारा next article national Chambal sanctuary के बारे में है। हाल ही में मध्य प्रदेश की सरकार ने एक प्रस्ताव पारित किया, प्रपोज किया है इनफैक्ट, जिसके तहत 292 हेक्टेयर की जो जमीन है उसे 5 हिस्सों में सैंड माइनिंग के लिए ओपन कर दिया जाएगा। चंबल और उसकी जो ट्रिब्यूटरी है पार्वती रिवर, उसके आसपास का ये एरिया होगा। अब सोचिए ऐसा क्यों किया गया, जबकि सैंड माइनिंग को अक्सर रोकने की कोशिश की जाती है। एक्चुअली में चंबल सेंचुरी के आसपास का जो एरिया है या चंबल नदी का जो पूरा रीजन है, वहां पे 2006 से ही सैंड माइनिंग को बैन कर दिया गया। लेकिन सैंड माइनिंग तब भी फ्रिक्वेंटली हो रही थी। इलीगल माइनिंग तो हो रही है, सरकार को रेवेन्यू जनरेट हो नहीं रहा है, ये इलीगल माइनिंग को रोक नहीं पा रहे। तो इन्होंने सोचा कि इलीगल माइनिंग को हम रोक तो पा नहीं रहे हैं, कम से कम पैसे ही वसूल कर लें। तो उन्होंने कहा कि अब हम इन 5 स्ट्रेचेस में इसे लीज पे देंगे और पैसा लेंगे। तो अपने एफर्ट्स कम करने के लिए उन्होंने ऐसा किया, जबकि सही कदम तो ये होता कि आप इलीगल माइनर्स पे सख्त कदम उठाएं, लेकिन वो ये नहीं कर रहे, बल्कि वो उससे पैसे जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि इलीगल माइनिंग ना हो, बल्कि जो माइनिंग हो हम उससे पैसे कमा लें। बात करते हैं नेशनल चंबल सेंचुरी के बारे में। इस सेंचुरी को 1979 में बनाया गया। 425 किलोमीटर जो चंबल रिवर का लेंथ है उसको कवर करते हुए 2 से 6 किलोमीटर जो चंबल रिवर के आसपास का एरिया है उसके विड्थ में इसे कवर किया गया, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के ट्राई जंक्शन पे। नेशनल चंबल सेंचुरी जो है वो एक इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है और इसे रामसार साइट के तौर पे भी प्रपोज किया गया है, अभी ये बनी नहीं है। नेशनल चंबल सेंचुरी में आपको क्रिटिकली इंडेंजर्ड घड़ियाल मिल जाएंगे, जिस पर UPSC प्रश्न पूछ भी चुकी है। यहाँ पर आपको मिलेंगे रेड क्राउन रूफ टर्टल और endangered Ganges river dolphin. Chambal नदी जो है ये घड़ियाल की पॉपुलेशन को, सबसे बड़ी पॉपुलेशन को वाइल्ड में सपोर्ट करती है। ये एकमात्र नेस्टिंग प्लेस है जो नोन है इंडियन स्किमर्स के लिए। चंबल रिवर के आसपास का जो रीजन है या चंबल जो रिवर है, यहाँ पे जो 26 टर्टल की स्पीसीज भारत में पाई जाती है उनमें से 8 आपको यहाँ मिल जाएंगी। चंबल भारत की कुछ साफ नदियों में से एक है। तो ये तो चंबल रिवर और सेंचुरी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हो गई। जो प्रश्न 2017 में पूछा गया था वो ये है कि घड़ियाल्स को अगर आपको उनके नेचुरल हैबिटेट में देखना हो तो कहाँ मिल जाएंगे। सही जवाब बी था, चंबल रिवर में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ग्लिस्क्रोपस मेघालयानस के बारे में है। साइंटिस्ट ने अभी हाल ही में एक बम्बू ड्वेलिंग बैट की स्पीसीज को खोजा है। इस स्पीसीज को नाम दिया गया है ग्लिस्क्रोपस मेघालयानस। मेघालयानस नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसे खोजा गया है मेघालय के रीभोई डिस्ट्रिक्ट में। अब रीभोई डिस्ट्रिक्ट अगर आप मेघालय का देखना चाहते हैं तो रुकिए मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ। ये इंडिया का मैप है, ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में मेघालय है और मेघालय में देखिए यहाँ पर ये रीभोई डिस्ट्रिक्ट है। मेघालय में तीन आपको हिल रेंजेस मिलती हैं, गारो, खासी, जयंतिया। तो रीभोई के अलावा जो भी डिस्ट्रिक्ट हैं वो या तो गारो नाम से हैं या खासी या जयंतिया। आप इनके यहाँ पे नाम भी देख सकते हो, North Garo Hills, West Garo Hills, South West Garo Hills, East Garo Hills और साउथ गारो हिल्स। तो यहाँ पर तो देखिए जितने भी आपको दिख रहे हैं इसके इधर वेस्ट में ये सब गारो पे हैं, West Khasi Hills, South West Khasi Hills, East Khasi Hills, ये पूरा हो गया खासी का। और यहाँ पे जयंतिया, वेस्ट जयंतिया हिल्स और ईस्ट जयंतिया हिल्स। तो मतलब रीभोई के अलावा जो भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो गारो खासी जयंतिया के नाम पे रखे गए हैं, वो तो आप यहाँ देख ही पा रहे हो। तो बम्बू ड्वेलिंग बैट है, ये बम्बू ड्वेलिंग बैट जो है वो बम्बू के इंटरनॉट्स में रहता है। देखिए कई सारे नॉट्स यानी कि गांठें मिलेंगी, अगर आप किसी बम्बू या बांस को देखेंगे तो ये जो गांठें होती हैं, नॉट्स होती हैं, वो यहाँ पे होते हैं। इन नॉट्स के बीच में एक पोपली या खाली जगह होती है, इसे इंटरनॉट कहा जाता है। इसी के भीतर ये जो बैट है वो जाके रहता है, इसीलिए इसका जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है, बनावट है, वो भी काफ़ी ज़्यादा अलग है। कुछ इस तरीके से है कि ये बम्बू में आसानी से रह पाता है। बात करते हैं इस बैट के बारे में। ये जो bamboo dwelling thick thumbed bat species है, ये थिक थम्ड बैट स्पीसीज है। इसका जो थंब है वो काफ़ी मोटा है, आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हो। ये नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के जो फॉरेस्टेड पैचेस हैं वहां पर पाया गया। साइज में थोड़ा छोटा है, डार्क ब्राउन कलर का है और जो बेली पेट का एरिया है वो आपको सल्फर येलो कलर का मिलेगा। ये सिग्निफिकेंट इसलिए डिस्कवरी है बिकॉज ये डिस्कवरी एक थिक थम्ड बैट की है जो कि ना केवल इंडिया में बल्कि पूरे साउथ एशिया में पहली बार रिपोर्ट किया गया है, एंड दैट इज रीजन कि डिस्कवरी इंपॉर्टेंट हो जाती है। बात करते हैं मेघालय में होने वाली अन्य डिस्कवरीज के बारे में। तीन बम्बू ड्वेलिंग बैट्स अभी तक यहाँ खोजे गए हैं, इसलिए ये पूरा रीजन इंपॉर्टेंट हो रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये जो सेंचुरी है यहाँ पर अभी कुछ समय पहले एक डिस्क फुटेड बैट डिस्कवर किया गया, नाम था यूडिस्कोपस डेंटिकुलस। इस बैट की इमेज को आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मतलब यहाँ पे बैट्स की तीन प्रजातियां खोजी जा चुकी हैं। नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो ये आपको रीभोई डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा, 29 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये मेघालय में अट्रैक्शन है टूरिस्ट के लिए। Eastern Himalayan global biodiversity hotspot का पार्ट भी है और इसे आप मैप में यहाँ देख ही पा रहे होंगे रीभोई डिस्ट्रिक्ट को। सेंचुरी जो है वो royal Bengal tiger, clouded leopard, Indian bison और हिमालयन ब्लैक बियर को अकोमोडेट करता है, आप उन्हें वहां देख सकते हो। इसके अलावा बर्ड्स की कई सारी प्रजातियां जैसे कि मणिपुर बुश स्क्वेल, रुफोस नेक हॉर्नबिल और ब्राउन हॉर्नबिल, वो भी वहां पर आपको मिल जाएंगे। तो ये तो बैट की प्रजाति और बाकी इंफॉर्मेशन।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कोरल रीफ्स की चार नई स्पीसीज के बारे में है, जिन्हें अभी हाल ही में इंडियन वाटर्स में पाया गया है। और स्पेसिफिक हो जाएं तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के पास में ये जो कोरल्स हमें मिले हैं ये जीनस ट्रंकोटो फ्लेबेलम से बिलोंग करते हैं। ट्रंकाटो फ्लेबेलम। जो चार न्यू स्पीसीज पाई गई हैं ये अजूजेंथलेट कोरल्स हैं। अजूजेंथलेट कोरल्स क्या होते हैं? ये काइंड ऑफ हार्ड कोरल्स होते हैं। इसका मतलब क्या है अभी हम समझ लेंगे। उसके पहले जो चार प्रजातियां पाई गई हैं उनके नाम यहां पर हैं, थोड़े से टफ लगेंगे आपको, बट मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। पहला है ट्रुंकैटो फ्लेबेलम क्रैसम, दूसरा है टी इंक्रुस्टेटम, तीसरा है टी इरेगुलर और चौथा है टी क्रैसम। तो ये चार नाम मैंने आपको बता दिए, थोड़े टफ हैं, इट्स वेरी अनऑब्वियस कि आपसे ये नाम पूछ लें। ये जो कोरल्स हैं ये अंडमान निकोबार आइलैंड के वाटर्स में पाए गए हैं, फैमिली फ्लेबलाइडी से बिलोंग करते हैं। ये नॉन रीफ बिल्डिंग है, यहां पे ध्यान से समझिएगा, ये नॉन रीफ बिल्डिंग और सोलिटरी कोरल्स हैं। हाईली कंप्रेस्ड स्केलेटन स्ट्रक्चर उनका होता है। देखिए कोरल्स में क्या होता है कि उनका जो स्केलेटन होता है, जो उनका स्ट्रक्चर होता है बेसिकली वो कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। तो जब कोरल्स मर जाते हैं तो वो कैल्शियम कार्बोनेट ढह जाता है, उसकी एक लेयर बन जाती है। ऐसे उसके बाद फिर जो नए कोरल्स होते हैं वो उसके ऊपर आ जाते हैं, ऐसे लेयर बाय लेयर रीफ्स बनती चली जाती हैं। लेकिन सारे कोरल्स रीफ नहीं बनाते, कोरल रीफ्स वहां बनती हैं जहां कोरल्स की कॉलोनीज हो। जब कई सारे कोरल्स मरेंगे तो बड़ी सी रीफ बन जाएगी, उसके ऊपर नए कोरल्स आएंगे, ये रीफ मोटी होती चली जाएगी। लेकिन अगर कोई कोरल अकेले रहता है तो वो क्या रीफ बनाएगा? तो ऐसे कोरल्स जो सॉलिटरी रहते हैं, अकेले रहते हैं, ग्रुप में नहीं रहते, उन्हें नॉन रीफ बिल्डिंग कोरल कहा जाता है। कई सारी स्टडीज में ये पाया गया कि जो हार्ड कोरल्स इंडिया में पाए जाते हैं वो नॉन रीफ बिल्डिंग कोरल्स हैं। इनके बारे में हमें कुछ खास जानकारी है नहीं। हम रीफ बिल्डिंग कोरल्स पे खूब स्टडी करते हैं, लेकिन नॉन रीफ बिल्डिंग कोरल्स पे ज्यादा स्टडी होती नहीं। जो नॉन रीफ बिल्डिंग कोरल्स हैं वो सॉलिटरी होते हैं, अलग रहते हैं और कई बार वो डीप वाटर्स में भी पाए जाते हैं। डीप वाटर्स में वो इसलिए भी रह पाते हैं क्योंकि वो अजूजेंथलेट कोरल्स होते हैं। अजूजेंथलेट कोरल होने का क्या मतलब है? देखिए जो कोरल्स होते हैं वो खाना खुद नहीं बनाते, बल्कि उनके ऊपर जो एल्गीज आ जाते हैं वो सनलाइट का इस्तेमाल करके खाना बनाते हैं। तो एक तरीके से ये जो एल्गी होते हैं जिन्हें जूजेंथलाई कहा जाता है, जो जूजेंथलाई होता है वो बेसिकली काइंड ऑफ कोरल होता है, जो इन, ये एक प्रकार का एल्गी होता है जो कोरल्स के ऊपर आ जाता है। ये खाना बनाता है, कोरल्स खाते हैं और इस एल्गी के लिए बेस देता है ये कोरल। लेकिन कुछ कोरल्स ऐसे होते हैं जो जूजेंथलाई, जो एक प्रकार का एल्गी है, उसका बनाया हुआ खाना नहीं खाते, बल्कि वो अपने नरिशमेंट के लिए प्लैंकटन्स का इस्तेमाल करते हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं समंदर में तैरते रहते हैं। चूंकि वो जूजेंथलाई जो एक प्रकार का एल्गी है जो सनलाइट से खाना बनाएगा और उसके बाद कोरल उसको खाएगा, तो वो जूजेंथलाई का इस्तेमाल करते ही नहीं, तो उनके लिए सनलाइट कंपल्शन नहीं रह गया ना, क्योंकि प्लैंकटन्स तो उन्हें नीचे भी मिल जाएंगे।
इसीलिए वो डीप वाटर्स में भी पाए जा सकते हैं। तो जो जू जेंथलाइट कोरल्स होते हैं या जू जेंथलाइट कोरल्स होते हैं, जो एल्गी का इस्तेमाल करते हैं खाने के लिए, वो शैलो वाटर में ही रहते हैं क्योंकि उनको सनलाइट चाहिए। लेकिन जो अ जू जेंथलाइट कोरल्स होते हैं वो डीप वाटर्स में भी मिल सकते हैं। वो सोलिटरी होते हैं, नॉन रीफ बिल्डिंग होते हैं। इनके बारे में कम स्टडी होती है, लेकिन आर्टिकल में है तो जानते रहिए। ये 200 मीटर से 1000 मीटर तक की गहराई में मिल सकते हैं। शैलो वाटर में भी मिल जाएंगे, ऐसी कोई कंपल्शन नहीं है। लेकिन डीप वाटर में जो जू जेंथलेट कोरल्स हैं वो नहीं मिलेंगे क्योंकि उनको तो सनलाइट चाहिए। 570 स्पीसीज कोरल्स की इंडिया में पाई जाती हैं, जिनमें से 90% जो हैं वो अंडमान निकोबार आइलैंड के आसपास मिलेंगी। ये 1% से भी कम अर्थ का सरफेस कवर करते हैं, लेकिन 25% मरीन लाइफ को अकोमोडेट करते हैं। ये मामला आपने समझा। हमारा next article Keibul Lamjao national park के बारे में है। यहाँ पे एक्चुअली में एक हेरिटेज पार्क बनाने के लिए सरकार ने कहा था और अब वो उसकी लोकेशन को बदलना चाहते हैं, तो वहां के लोग इसका विरोध कर रहे हैं। वो चाहते हैं जो साइट डिसाइड की गई थी वहीं पर हेरिटेज पार्क बनाया जाए। इसी रेफरेंस में Keibul Lamjao national park news में आया क्योंकि इसके पास में ही ये हेरिटेज पार्क बनाया जा रहा था। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क भारत का एकमात्र, इनफैक्ट दुनिया का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। ये नेशनल पार्क तैरता रहता है, लोकटक लेक में है और यहां पर हमें मिलते हैं एक बहुत ही विशेष प्रकार की प्रजाति डियर की, that is Sanghai dear, जिन्हें डांसिंग डियर भी कहा जाता है। ये लास्ट नेचुरल हैबिटेट है ब्रो एंटलर्ड डियर का, जिन्हें संघाई डियर हम बेसिकली कहते हैं मणिपुर में। अब ये फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, इसका क्या मामला है? बेसिकली देखिए जो नेशनल पार्क है इसमें हमें मिलते हैं फुमडीज। फुमडीज के नीचे देखिए एक मिट्टी की लेयर हो सकती है, कोई ऑर्गेनिक मटेरियल हो सकता है और उसके ऊपर खूब सारी घास उगाती है। लेकिन ये मिट्टी की लेयर जमीन से टच नहीं होती, ये मिट्टी की लेयर ही तैर रही होती है और इसके ऊपर जो घास वगैरह उगी होती है वो भी तैर रही होती है। तो ये जो फुमडीज हैं, ये देखिए ये फुमडी है, ठीक है। अब ये आज यहाँ है, ये तैर के यहाँ चला जाएगा, या ये पूरा का पूरा ये जो सर्किल है ये भी तैर के चला जाएगा। अब आपको लग रहा होगा ये नेचुरली इतने सुंदर सुंदर सर्किल बन गए हैं, तो ऐसा नहीं है। चूंकि ये फुमडीज तैरते रहते हैं तो जो लोकल्स हैं वो उन्हें ऐसे सर्किल में बांध के इकट्ठा कर देते हैं। इसके, इसमें वो मछलियों को पालते हैं या यहाँ उनके लिए मछलियां पकड़ना आसान हो जाएगा। फुमडीज वैसे ऐसे स्कैटर्ड फॉर्म में होते हैं, इन्हें ही जोड़ के वो कई बार ऐसे सर्कल्स बना लेते हैं। तो जो सर्कल्स आपको दिख रहे हैं ये मैन मेड है, ये फुमडीज हैं जो तैरते रहते हैं। कई बार ये फुमडीज थोड़े बड़े होते हैं तो लोकल्स इस पर घर भी बना लेते हैं, रहते हैं। घर आज यहाँ है, तैर के कहीं और चला जाता है। तो ये फुमडीज हैं जो इसे एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क का सिनेरियो दे देते हैं। तो ये तो आपने समझ लिया। 1950 के दौरान ही माना जा रहा था कि जो ब्रो एंटलर्ड डियर है यानी कि संघाई डियर है वो एक्सटिंक्ट हो चुका है, लेकिन बाद में उसे मणिपुर में रीडिस्कवर किया गया। तो उसके बाद उसको बचाने के प्रयास किए गए और अभी केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में हम ये संघाई डियर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा हॉग डियर, ऑटर और कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स भी यहाँ मिलती हैं। Loktak lake largest, one of the largest fresh water lake है, इनफैक्ट नॉर्थ ईस्ट इंडिया की तो लार्जेस्ट ही है, जहां पे फुमडीज फ्लोट करते रहते हैं। फुमडीज क्या है? Heterogeneous mass of vegetation, soil and organic matter. ये मैं आपको बता दिया, बता चुका हूं कि तैरते कैसे रहते हैं।
ये जो एंसेंट लेक है ये मणिपुर की इकॉनमी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। वहाँ इरिगेशन के लिए पानी, ड्रिंकिंग वाटर की सप्लाई, हाइड्रो पावर जनरेशन में मदद करता है। इंटरनेशनल देखिए, चूंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से, बायोडाइवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से, इसलिए लोकटक लेक को वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भी डिक्लेयर कर दिया गया रामसर कन्वेंशन के तहत 1990 में, और 1993 में इसे मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में डाला गया। इस इकोसिस्टम पे काफ़ी प्रेशर है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, हम इसके रिसोर्सेज को लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जाइंट स्टिंगरे के बारे में है। ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर फिश है जिसे अभी तक रिकॉर्ड किया गया है, नाम दिया गया है जाइंट स्टिंगरे। इसे मेकोंग रिवर में अभी हाल ही में कैच किया गया, कंबोडिया में, ठीक है। इसे कैप्चर किया गया wonders of the Mekong project के तहत, जो एक joint Cambodia US research project रहा। इसमें देखिए, इस फिश के बारे में बात करते हैं तो जाइंट फ्रेश वाटर स्टिंगरे एक स्पीसीज है स्टिंगरे की, जो कि एक फिश की जो फैमिली है डेसेटाइडे फैमिली, उससे बिलोंग करता है। इसे देखिए, नदी के लगभग हर हिस्से में जो एस्चुरीज हैं साउथ ईस्ट एशिया की या बोर्नियो की, वहां पर पाया गया है। इस मछली में कांटे होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा जहरीले होते हैं। ये कांटे एक फुट तक के होते हैं। हालांकि इंसानों के लिए ज़्यादा बड़े थ्रेट तो नहीं होते, लेकिन इन्हें देखिए कई बार मार्केट में देखा जाता है चीप प्रोटीन के सोर्स के रूप में। इनकी हिस्ट्री, इकोलॉजी, माइग्रेशन पैटर्न के बारे में अभी हमें कुछ खास जानकारी नहीं है। मेकोंग रिवर की बात करते हैं तो ट्रांस बाउंड्री रिवर है, एक से अधिक देशों में बहती है, ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के। साउथ ईस्ट एशिया की ये सबसे लंबी नदी है। आप इस नदी को मैप में देखेंगे तो ज़्यादा इंसाइट मिलेगी। तिब्बतन प्लेटू से ये ओरिजिनेट होती है, इंडिया में एंटर नहीं करती है, ध्यान दीजिएगा, इंडिया के बाहर बाहर जाती है। China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia और वियतनाम से होते हुए ये साउथ चाइना सी में हो चिन मिन सिटी के पास में जाके गिर जाती है। वेंतियाने जो कि लाओस की कैपिटल है और फ्नोम फेन पेन जो कि कंबोडिया की कैपिटल है, दोनों ही इस नदी के किनारे पर हैं। सीजनल वेरिएशन इसके फ्लो में काफ़ी ज़्यादा है, रैपिड्स हैं, वाटरफॉल्स हैं, इसीलिए इस नदी में नेविगेशन टफ होता है। कई सारी species giant fresh water fish की, फिश की इस नदी में डिटेक्ट की गई हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मेनार वेटलैंड के बारे में है। मेनार वेटलैंड एक बर्ड विलेज के तौर पे तो ऑलरेडी रिकॉग्नाइज्ड है। वहाँ के लोगों ने काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं कि वहाँ पे जो भी बर्ड्स वगैरह आती हैं उनको बचा के रखा जाए। मेनार जो कि राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में है, उसे राजस्थान के नए वेटलैंड के रूप में रिकॉग्नाइज किए जाने की प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है। It means जल्दी ही राजस्थान में हमें एक और वेटलैंड देखने को मिल जाएगा, that will be in the form of Menar wetland. दो लेक्स हैं मेनार विलेज के पास में, एक है ब्रह्मा और दूसरी है धंध। यहाँ पे बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स हर साल आती हैं। जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने इसे वेटलैंड नोटिफाई करने के लिए जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसको स्टार्ट कर दिया है।
सेडिमेंट्स की और न्यूट्रिएंट्स के स्टोरेज में एक काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल रहता है और यहाँ की जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं वो कोशिश करती हैं कि जो रिस्पेक्टिव लेक्स हैं उनको मेंटेन करके रखा जाए। इसी के रिजल्टेंट इसे वेटलैंड डिक्लेयर किया जाएगा। जो वेटलैंड का स्टेटस है इसके माध्यम से या इसके बाद जो दोनों लेक्स हैं उनमें वेजिटेशन जो एक्वेटिक प्लांट्स की हैं या प्रोटेक्टिव बायोडाइवर्सिटी हैं उन्हें और स्ट्रेंथन करने में मदद मिलेगी, क्योंकि एक्स्ट्रा सेफ गार्ड्स हम लगा पाएंगे ना। कई सारी स्पीसीज हैं, 150 स्पीसीज हैं लोकल और माइग्रेटरी बर्ड्स की जो इस विंटर सीजन में दोनों लेक्स के आसपास आ जाती हैं। राजस्थान में वर्तमान में दो वेटलैंड्स हैं जिन्हें रामसार साइट डिक्लेयर किया गया है, जिनमें एक है केवलादेव घाना जो कि भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में है। बहुत ही खूबसूरत जगह है बर्ड वॉचर्स के लिए, जब लोग वहाँ पे जाते हैं बर्ड्स वगैरह को देखने के लिए। सांभर साल्ट लेक है जयपुर डिस्ट्रिक्ट में। केवलादेव घाना मुझे एक बार जाने का मौका मिला था, काफ़ी बढ़िया जगह है, अगर आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए वेटलैंड क्या होते हैं exactly. Wetland kind of ecosystem है जहाँ पे आपको सैचुरेटेड वाटर मिलता है। सैचुरेट होने का मतलब ये है कि अगर ज़मीन सैचुरेटेड नहीं है पानी को लेकर तो वो पानी सोख लेगी। वेटलैंड में यूजुअली पानी भरा रहता है, बट इतना नहीं कि आप डूब उसमें डुबकी लगा लें, तैर लें, बोट चला लें, इतना पानी नहीं होता। ये पानी या तो सीजनली हो सकता है या परमानेंटली हो सकता है। हो सकता है पूरे साल उसमें पानी बना रहे, या हो सकता है कि सीजन में आए फिर सूख जाए। वेटलैंड कई तरीके के हो सकते हैं, mangroves, marshes, rivers, lakes, deltas, flood plains, flooded forest, rice field. आप देख रहे हैं जो धान का खेत होता है वो भी एक प्रकार का वेटलैंड ही होता है। Coral reefs, marine areas. Marine areas की जब हम बात कर रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा मरीन एरियाज में टाइड्स आती हैं। जब लो टाइड हो तो जो पानी की गहराई है वो छह मीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। यहां पर देखिए तब, तब भी चूंकि मरीन एरिया है तो पानी तो ज्यादा रहेगा, तो सिग्निफिकेंट डेप्थ दी गई है। जब हाई टाइड आएगी तब तो पानी ऑब्वियसली बढ़ जाएगा, लेकिन लो टाइड में छह मीटर से ज्यादा उसकी गहराई नहीं होनी चाहिए। ऐसे एरियाज को आप वेटलैंड की कैटेगरी में डाल सकते हो। वेटलैंड ह्यूमन मेड भी हो सकते हैं, नेचुरल भी हो सकते हैं। ह्यूमन मेड में सिंपली राइस फील्ड, धान का खेत, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट पॉन्ड्स या रिजर्वायर्स, ये सब ह्यूमन मेड हो जाते हैं। बाकी जो मैंग्रोव्स, मार्सेस, रिवर्स, लेक्स हैं, ये सब तो नेचुरल हैं, आपको समझ में आ ही रहा है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है 2019 के प्रीलिम्स का, तीन स्टेटमेंट आपके सामने थे। रामसर कन्वेंशन के तहत ये मैंडेटरी होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऊपर कि वो सभी वेटलैंड्स को जो इंडिया के टेरिटरी में है उनको प्रोटेक्ट और कंजर्व करें। दूसरा है कि wetland conservation and management rules 2010 frame किया गया रामसर कन्वेंशन के आधार पे, उनकी रिकमेंडेशंस के बेसिस पे। दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। ये देखिए एब्सोल्यूट स्टेटमेंट है या बहुत एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, ऑल द वेटलैंड। ऐसे स्टेटमेंट यूजुअली गलत होते हैं, आपको जनरल अंडरस्टैंडिंग से भी पता है। एक्सेप्शनली ऐसे स्टेटमेंट करेक्ट होंगे, नहीं तो गलत ही होते हैं। और दूसरा ये है कि ये रामसर कन्वेंशन के एम्बिट में नहीं आए थे, आए जरूर थे बट इंडिपेंडेंट थे। तो तीसरा स्टेटमेंट तो यहाँ पे करेक्ट है, लेकिन पहला और दूसरा इनकरेक्ट है। तो C will be the answer, three only.
हमारा next article EU draft nature restoration law के बारे में है। यूरोपियन यूनियन यूरोपियन यूनियन का जो यूरोपियन कमीशन है, उन्होंने अभी हाल ही में ड्राफ्ट तैयार किया है नेचर रिस्टोरेशन लॉ का, जिसके माध्यम से वो नेचर को रिस्टोर करेंगे, क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करने की कोशिश करेंगे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में। अब देखिए, सबसे पहले तो नेचर रिस्टोरेशन होता क्या है। नेचर रिस्टोरेशन का मतलब ये होता है कि नेचर को जो हमने एक्सप्लॉइट किया है, हम उसे इतना समय दें कि वो खुद को रीजनरेट कर सके, वापस से अपनी पुरानी स्थिति में आ सके। अब नेचर को रीजनरेट करने के लिए या उसे रिस्टोर करने के लिए हमें समय देना होगा, क्योंकि नेचर खुद को रिस्टोर कर तो लेती है, लेकिन that takes time. हम जितनी स्पीड से उसे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं उतनी स्पीड से वो खुद को रिस्टोर नहीं कर पाती। तो इसके लिए हमें कुछ कदम उठाने होते हैं, जैसे माइनिंग एरियाज को हम सीज कर दें, बंद कर दें, फार्मिंग या कोई भी ऐसा इंसिडेंट या एक्टिविटी जो इरोजन कॉज करता हो हम उसे रोक दें, रिपेरियन एरियाज में हम लाइफ स्टॉक को रेस्ट्रिक्ट कर दें, टॉक्सिक मटेरियल जो हम सॉइल में डालते हैं किसी भी फॉर्म में, केमिकल्स के फॉर्म में, फर्टिलाइजर्स के फॉर्म में, हम उसको बंद कर दें सेडिमेंट्स में, सॉइल में। फर्दर जो एग्जॉटिक स्पीसीज हैं, इन्वेजिव एग्जॉटिक स्पीसीज, उन्हें भी इरेडिकेट करें जो एक जगह से दूसरी जगह पे जाके नुकसान पहुंचाते हैं वहां के इकोसिस्टम को, बायोडाइवर्सिटी को। हम ये सारे कदम उठा सकते हैं और इसके माध्यम से हम नेचर को खुद को रिस्टोर करने का समय दे सकते हैं। यही करने का ऑब्जेक्टिव होगा इस लॉ का। ऑब्जेक्टिव 2030 तक के लिए ये है कि 20% ईयू का जो लैंड और सी का एरिया है हम उसको कवर करें और 2050 तक ईयू के पूरे इकोसिस्टम को इस लॉ के एम्बिट में ला दिया जाए। क्या-क्या कदम उठाए जाएंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो 2030 तक यूरोप में पेस्टिसाइड्स का यूज है उसे आधा कर दिया जाए। दूसरा, 2030 तक जो पॉलिनेटर पॉपुलेशन है उसे बचाया जाए, इनफैक्ट उसे उसका जो डिक्लाइन है उसको रिवर्स किया जाए और 2030 के ऑनवर्ड्स उन पॉपुलेशन को बढ़ाया जाए। देखिए, कुछ जीव होते हैं जो पॉलिनेट करवाते हैं एक पौधे को दूसरे पौधे से, मतलब एक ही पौधे की जो प्रजातियां हैं जो यहां पर, ताकि ब्रीड कर सकें प्लांट्स और सीड्स, नए पौधे बन सकें। बटरफ्लाइज, बीज, बीटल्स और फ्लाइज ये काम करते हैं। इनकी पॉपुलेशन गिर रही है तो बायोडाइवर्सिटी घटेगी। अगर हम इनकी पॉपुलेशन को वापस से रिस्टोर होने का मौका दें और 2030 के बाद इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाएं तो इकोलॉजी या जो इकोसिस्टम है वो ज्यादा बढ़िया तरीके से ग्रो करेगा। 2030 तक अर्बन स्पेसेस में ग्रीनरी के नेट नो नेट लॉस को अचीव करें, मतलब जितना अगर मान लीजिए पेड़ आपने काटा भी तो आप उतना लगा दो, लॉस नहीं होना चाहिए। नो नेट लॉस का मतलब यही हुआ, ये नहीं आप काटो मत, काटना है जरूरी है, बहुत है, अर्बन एरिया में तो डेवलपमेंटल पर्पज से जरूरी हो जाता है, लेकिन आप कहीं पे लगा दो, कंपनसेट कर दो उसको। रिवर बैरियर्स को रिमूव किया जाए। टारगेट ये है कि 2030 तक यूरोप में कम से कम 25,000 किलोमीटर रिवर्स हो जो बिना किसी बैरियर के बह रही हो, कोई बैरिकेड ना हो, कोई डैम ना हो। रिस्टोरेशन और रीवेटिंग की जाए ड्रेन्ड पीट लैंड की, वो पीट लैंड जहां पे पानी होता है। पीट लैंड क्या होता है? देखिए, एक ऐसी जमीन जहां पे आपको डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मटेरियल मिले, और आसान कर देता हूं, लकड़ी, पेड़ पौधे गिर गए और सड़ गए, मिट्टी के फॉर्म में कन्वर्ट हो गए, लेकिन पूरी तरीके से सड़े नहीं है, तो वो एक मिट्टी की लेयर तैयार हो जाती है, उसे ही पीट कहा जाता है।
वहां पे अगर पानी वगैरह भर जाए तो उसे ड्रेन पीटलैंड कहा जाता है। कई बार पीटलैंड चूंकि बहुत ज़्यादा फर्टाइल होता है ये पीटलैंड, तो एग्रीकल्चर यूज में उसका ले लिया जाता है। कई बार तो पीट को सीधे एक्सट्रैक्ट कर लिया जाता है, जैसे गार्डनिंग पर्पज से लोगों को खाद चाहिए होती है तो पीट लैंड की जो मिट्टी होती है उसे उस पर्पज से इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये जो जमीन आपको दिख रही है पीट लैंड है, और ये लोग इसको लेयर लेयर्स में काट के इस पीट को निकाल रहे हैं, इसको फिर बेचा जाएगा गार्डनिंग पर्पज से, लोग खरीद लेते हैं अर्बन एरियाज में। तो हम पीट लैंड को रिस्टोर करें, ये भी प्रयास किया जाएगा। ईयू कंट्रीज और यूरोपियन पार्लियामेंट को इस ड्राफ्ट लेजिस्लेशन को अप्रूव करना होगा, उसके बाद ही तो ये लॉ बनेगा। उसके बाद सभी देश अपने अपने लेवल पे रिस्टोरेशन के लिए प्लान सबमिट करेंगे। हंड्रेड बिलियन डॉलर या euro, hundred billion euro, one zero five billion dollars collect करने की संभावना है। तो सभी देशों को अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट सबमिट करनी होगी कि उन्होंने टारगेट्स को अचीव करने के लिए क्या किया। क्वेश्चन 2019 का है, देखिए, कार्बोफ्यूरॉन, मिथाइल पैराथियोन, फोरेट, ट्रियाजोफॉस, ये अक्सर अप्रहेंशंस की दृष्टि से देखे जाते हैं। ये केमिकल्स किस पर्पज से इस्तेमाल होते हैं? ये एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होने वाले पेस्टिसाइड्स हैं, जिनको अक्सर कहा जाता है कि बैन कर दो, बंद कर दो, सॉइल को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ए वाज द आंसर. 2019 का प्रश्न है। नेचर ऑफ क्वेश्चन देखिए, आइडिया लगता है। हमारा next article oceans grey great dying 2.0 के बारे में है। ओशंस ग्रेट डाइंग 2.0, अब अगर हम यहाँ पे 2.0 या 2.0 कह रहे हैं, मतलब इसका एक पहला वर्जन रहा होगा, तभी दूसरा वर्जन है। ओशंस ग्रेट डाइंग मतलब ओशन में रहने वाले जो भी जीव हैं वो मर रहे हैं, और 2.0 का मतलब यह है कि ये दूसरी बार है, मतलब इसके पहले एक बार मर चुके होंगे। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने वार्न किया है कि मरीन स्पीसीज मर रही हैं। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि पर्मियन एक्सटिंक्शन में हुआ था 250 मिलियन ईयर्स एगो। ये तीसरा मास एक्सटिंक्शन था जब बहुत बड़ी संख्या में जो मरीन एनिमल्स थे वो मर गए थे। अभी तक 5 मास एक्सटिंक्शन हो चुके हैं और ऐसा कहा जाता है ये छठा वाला है। तो अगर हम अभी संज्ञान नहीं लेते हैं तो धीमे धीमे ओशंस की लाइफ वाइप आउट हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे पर्मियन एरा में हुआ था। पर्मियन एरा आज से 250 मिलियन ईयर्स एगो का समय है, पहले का समय है। बहुत स्पेसिफिक होंगे तो 298.9 मिलियन से 252.2 मिलियन कह सकते हैं। इतना स्पेसिफिक होने की जरूरत है नहीं, आप 250 मिलियन ईयर्स एगो इतना याद रखिए। ये वो समय है जब डायनासोर्स धरती पे नहीं आए थे, डायनासोर्स उसके बाद आए। ग्लोबल ओशन टेम्परेचर उस समय आज की तुलना में 10 डिग्री सेल्सियस ज्यादा था और ऑक्सीजन लेवल 80% कम था, 80% के लेवल तक था। यहां पर देखिए जो वो समय था उस दौरान जो सुपर कॉन्टिनेंट्स हैं वो आपस में जुड़ रहे थे और पेंजिया बना था। पेंजिया और पेंथालासा आपने ज्योग्राफी में भी पढ़ा हो या पढ़े, एक सुपर कॉन्टिनेंट था जुड़ के बना था, उसे पेंजिया बोलते थे। और एक बड़ा सा ओशन था पूरे अर्थ पे जिसे पैंथालासा बोलते थे। बाद में ये दोनों टूटे तो ऊपर वाला हिस्सा लॉरेशिया बना और नीचे वाला गोंडवाना लैंड बना और टेथिस सी तैयार हुआ दोनों के बीच में। तो पेंजिया और पेंथालासा का जो समय है ये वही वाला है, पर्मियन एरा ही है पेंजिया वाला समय।
उस समय पैंथालैसिक ओशन हुआ करता था अर्थ पे, पूरे अर्थ पे फैला हुआ था। वहां पे खूब सारे मरीन एनिमल्स हुआ करते थे और टेरेस्ट्रियल स्पीसीज भी थी जो पेंजिया पे हुआ करती थी। लेकिन इस एरा के खत्म होते होते बहुत सारे वोल्केनिक इरप्शंस हुए और एटमॉस्फेयर में खूब सारा ग्रीन हाउस गैस फैल गया। सेंट्रल साइबेरिया का जो रीजन है वहां पे खूब इरप्शंस हुए। क्लाइमेट चेंज बहुत तेजी से हुआ और ये उस समय के लाइफ फॉर्म्स के लिए डेथ नेल की तरह साबित हुआ। बहुत सारी स्पीसीज खत्म हो गई, लगभग 96% मरीन स्पीसीज पूरी तरीके से समाप्त हो गई और 70% लैंड स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गई। साइंटिस्ट ने इसीलिए पर्मियन एरा में हुए इस एक्सटिंक्शन को ग्रेट डाइंग कहा और अभी जो हो रहा है उसे वो ग्रेट डाइंग 2.0 कह रहे हैं। जो साइंटिस्ट हैं इसे ग्रेट डाइंग 2.0 क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि साइंटिस्ट ने वार्न किया है कि क्लाइमेट चेंज जिस तरीके से हो रहा है इसका इफेक्ट पर्मियन एरा जैसा ही होगा। अगर हमने ग्लोबल राइजिंग टेम्परेचर को नहीं रोका तो इस सेंचुरी के एंड तक ग्लोबल टेम्परेचर 4.9 परसेंट, 4.9 डिग्री तक बढ़ जाएगा। टारगेट तो हमारा 1.5 डिग्री सेल्सियस पर रोकने का है, लेकिन लग नहीं रहा कि हम रोक पाएंगे। ऐसा हुआ तो 2100 आते आते हम लगभग 8% मरीन स्पीसीज खो देंगे और 2300 तक हम 40% मरीन स्पीसीज को खो देंगे। ये ओशंस ग्रेट डाइंग 2.0 होगा। यहाँ पे 5 मास जो एक्सटिंक्शंस हुए हैं उनका डेटा है। एक बार आप इस स्लाइड को पॉज करके भी पढ़ सकते हो। जो पहला है वो ओडोविशियन पीरियड में हुआ था, आज से 445 मिलियन साल पहले। दूसरा डेवोनियन पीरियड में हुआ था 340 मिलियन साल पहले। पहले वाले में 85% स्पीसीज खत्म हो गई थी, दूसरे में 70% खत्म हो गई थी। तीसरा था पर्मियन एरा में, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, 250 मिलियन साल पहले, उसमें 95% स्पीसीज खत्म हो गई थी। चौथा था ट्रियासिक, 200 मिलियन साल पहले, यहाँ पे 76% स्पीसीज खत्म हो गई थी। और पांचवा था केटी, इसको आप क्रिटेशियस टर्सरी पीरियड बोल सकते हो, यहाँ पे 80% स्पीसीज खत्म हो गई थी। और अभी जो हो रहा है इसे सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन कहा जा रहा है। अब यहाँ पे इस पे प्रश्न भी आया था कि सिक्स्थ एक्सटिंक्शन या फिर सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन अक्सर न्यूज में रहता है, ये किस रेफरेंस में न्यूज में रहता है? तो इसका सही जवाब ये डी था, ओवर एक्सप्लॉयटेशन, जो मिसयूज हम कर रहे हैं नेचुरल रिसोर्सेज का, इससे जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है इकोसिस्टम का, पोल्यूशन हो रहा है, ग्लोबल क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसे ही छठा मास एक्सटिंक्शन कहा जा रहा है। तो 2018 में इस पे UPSC प्रश्न भी पूछ चुकी है। हमारा next article living lands charter के बारे में है। कॉमनवेल्थ ने अडॉप्ट किया है living lands charter future generation के लिए। 54 कॉमनवेल्थ मेंबर्स जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज का पार्ट हैं, उन्होंने एक वॉलेंट्री एग्रीमेंट, मतलब एक वॉलेंट्री फॉर्म पे वो एग्रीड हुए हैं कि वो एक लिविंग लैंड तैयार करेंगे। सभी अपने अपने देशों में एक एरिया तैयार करेंगे जहां पे जो United Nations decade on ecosystem restoration है उसके स्ट्रेटजी के बेसिस पे वो काम करेंगे। बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है?
लिविंग लैंड चार्टर इस बात को मैंडेट करता है कि सभी देश अपने यहाँ लैंड रिसोर्सेज को बचाएंगे, लैंड डिग्रेडेशन को रोकेंगे, क्लाइमेट चेंज को रोकेंगे, बायोडाइवर्सिटी लॉस को कम करेंगे और सस्टेनेबल मैनेजमेंट करेंगे। ये नॉन बाइंडिंग होगा हालांकि। क्रिटिकल गार्जियनशिप की तरह काम करेंगे ये चार्टर जो स्टेट्स को जिम्मेदारी सौंपता है, लोकल कम्युनिटीज को संज्ञान में लिया जाएगा कि वो इन्वायरमेंट को बचाएं। कॉमनवेल्थ की बात करें तो इसे ब्रिटिश कॉमनवेल्थ पहले कहा जाता था। इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें तिरपन मेंबर स्टेट्स हैं, जिसमें और जो इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी हैं। फॉर्मर टेरिटरीज जो ब्रिटिश एम्पायर की हुआ करती थी, जो पहले ब्रिटिशर्स की कॉलोनी हुआ करते थे, वो मेनली इसका हिस्सा है। इसमें जो काम होता है वो कंसेंसस के बेसिस पे होता है। 1949 में इसे बनाया गया लंदन डिक्लेरेशन के माध्यम से। इसकी हेड है क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड। हालांकि इनकी पोजीशन सिंबॉलिक होती है क्योंकि काम तो कंसेंसस से ही होता है।
नेक्स्ट आर्टिकल है United Nation energy plan of action towards 2025। तो कहीं ना कहीं ना देखो, जब हमारे पास एक टारगेट होता है कि 2025 तक हमने ये सारी चीज़ें अचीव करनी है, तो पूरी वर्ल्ड में एक तरह की ना कि किस तरह से एक, एक दूसरे का साथ देते हुए ये चीज़ को अचीव करना है, उसके लिए पर्टिकुलर प्लान ऑफ एक्शन है, ठीक है। यूनाइटेड नेशन एनर्जी, ठीक है ना, इसके रिगार्डिंग ये चीज़ है कि किस तरह से एक तरह का जो क्राइसिस आ रखा है ग्लोबल एनर्जी के रिगार्डिंग, काफ़ी सारी कंट्रीज आपस में एक दूसरे के साथ इस मुद्दों पे, अ, लड़ाई भी चल रही है, बट कहीं ना कहीं उस चीज़ को हटाते हुए हम किस तरफ काम करें कि ये जो चीज़ हमारे एक पूरे वर्ल्ड के सामने ना एक तरह का एनर्जी क्राइसिस आ चुका है, उसको अचीव किया जाए, मतलब उसको टैकल किया जाए। साथ ही साथ आप जानते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में, तो जो एस डी जी गोल्स हमें ऑल्दो वो 2030 तक अचीव करने हैं, पर कहीं ना कहीं जब हम इन 2025 के गोल्स को अचीव करेंगे तभी तो हम 2030 तक जो हमारे फर्दर एक काफ़ी अच्छे गोल्स हमने सेटअप किए हैं उनको अचीव करने की तरफ काम पर कर पाएंगे, ठीक है ना। ये पूरे वर्ल्ड को कहीं ना कहीं साथ में आने की ज़रूरत है। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ पूरा, पूरे वर्ल्ड की गवर्नमेंट साथ में आए, गवर्नमेंट के साथ साथ वहाँ की you know वहाँ के बिजनेस सेक्टर का, वहाँ की एन जी ओज़ का, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस का, इन सभी का भी अपना अपना रोल होता है। और इसी वजह से ना ECAN, what is ECAN? Energy compact action network, इसको लॉन्च किया गया है ताकि गवर्नमेंट की जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, एक तरह की जिन, जिन गवर्नमेंट्स को एक तरह को सपोर्ट चाहिए उनको मतलब ना, अ, एक तरह से असिस्टेंस जिनको चाहिए उनको कहीं ना कहीं असिस्ट किया जाए। जो डिफरेंट एक तरह से डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं वो बाकी कंट्रीज़ की मदद करें, you know. तो इस तरह से इस, अ, कहीं ना कहीं इस एनर्जी क्राइसिस के डील करने के लिए आप ई कैन का पॉइंट भी कहीं ना कहीं नोट कर सकते हो। उसके साथ ही जैसा कि मैं आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में बता रहा था, तो आप एस डी जी सेवन के बारे में जानते होंगे, that is affordable, reliable and modern energy services का यूनिवर्सल एक्सेस होना चाहिए इस एस डी जी के हिसाब से। तो यहाँ पर ये चीज़ काम आ सकती है। उसी तरह से देखो ये जो एनर्जी प्लान ऑफ एक्शन है ना, मैंने आपको बताया यूएन एनर्जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो what is UN energy? UN energy एक यूनाइटेड नेशंस का ही मैकेनिज्म है जहाँ पर ये डिफरेंट डिफरेंट जो हमारी कंट्रीज़ है ना उनके बीच में किस तरह से कोऑर्डिनेशन हो पाए, डिफरेंट एजेंसीज के बीच में किस तरह से कोऑर्डिनेशन हो पाए, ये सारी चीज़ें इसमें कवर करी जाती हैं। ज़्यादा डिटेल में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, बट इसका मोटा मोटा ना हमें ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए कि क्या इसका ऑब्जेक्टिव है। और कहीं ना कहीं इसमें लगभग तीस ऑर्गेनाइजेशन साथ में आ रखी हैं, ठीक है। बाकी आप एस डी जी सेवन भी जान चुके हो और साथ ही साथ जो पेरिस एग्रीमेंट था, ठीक है, आप जानते हो कि हमारे जो टेम्परेचर राइज है by the end of the century उसको हमें रोकना है, राइट। पेरिस एग्रीमेंट के अंदर काफ़ी सारे एक ना एम्बिशियस प्लान्स भी डिस्कस करे गए, किस तरह से उनको टैकल करना है, पूरे ओवरऑल काफ़ी एक अच्छा फ्रेमवर्क बनाया गया। तो उस चीज़ को टैकल करने के लिए भी ये सारा जो यूनाइटेड नेशन एनर्जी है वो कहीं ना कहीं काम कर रहा है। साथ ही साथ कोऑर्डिनेशन कैसा हो, कोलैबोरेशन कैसा हो, ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर वर्क करी गई हैं। बात करें कुछ माइलस्टोन्स की तो देखो यहाँ पर लोगों के पास इलेक्ट्रिसिटी का एक्सेस होना, उसके साथ ही ज़्यादा जो कोल पावर प्लांट्स हैं, ठीक है ना, उनको ना लेके आना, ठीक है, जो हमारे रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी तरफ फोकस करना। जो रिन्यूएबल एनर्जी है ना, देखो कहीं ना कहीं वो ओल्डर फॉर्म्स ऑफ एनर्जी या फिर जो कन्वेंशनल फॉर्म्स ऑफ एनर्जी है उसको रिप्लेस करने जा रही है। तो वहाँ पर क्या होगा, कुछ नई जॉब जनरेट होंगी, तो जॉब्स जनरेट होंगी तो उससे कॉरस्पॉन्डिंग लोगों के पास स्किल्स भी होने चाहिए, ठीक है। क्लीन कुकिंग की तरफ वर्क करना, मॉडर्न एनर्जी सोल्यूशंस लेके आना, फंडिंग जो कहीं ना कहीं काफ़ी सारे छोटे देशों का एक कंसर्न रहता है तो उसको कैसे टैकल किया जाए, ये सारे के सारे यहाँ पे माइलस्टोन्स हैं। एंड डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आपसे इनडायरेक्टली प्रीलिम्स में भी पूछी जा सकती हैं या फिर मेन्स में भी ना आप इस तरह की चीज़ें लिख सकते हो which will help the you कि आपके आंसर्स थोड़े और बेटर लगें, थोड़े वैल्यू इनरिच लगें। आप डेटा देते हो तो कहीं ना कहीं एग्जामिनर को भी लगता है कि हाँ आपने काफ़ी हार्डवर्क किया है इस चीज़ को और अपने आप पॉइंट को काफ़ी हद तक प्रूव भी कर पा रहे हो, ठीक है। तो ये था United Nation energy plan of actions toward 2025। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है फर्स्ट मूवर्स कोलिजन कोएलिशन, ठीक है। तो, तो ये पर्टिकुलर कोएलिशन अभी न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि इंडिया ने ना इस पर्टिकुलर कोएलिशन को ज्वाइन कर लिया है। तो सबसे पहले तो ये समझते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज़ है क्या, फर्स्ट मूवर कोएलिशन। देखो पहली बात तो आपको ये ध्यान में रखनी है कि इसको लॉन्च किसके द्वारा किया गया है। लॉन्च किया गया है by United States of America and World Economic Forum, right. अपने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भी हम ऑलरेडी बाकी लेक्चर्स में भी डिस्कस किया था, ठीक है, किस तरह से 1971 में इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है, हर साल एक तरह का डेवोस डायलॉग कह लो, ठीक है ना, किस तरह से ये एक तरह का नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट बिजनेस लीडर्स आते हैं एंड सो ऑन, कंट्रीज़ के लीडर्स भी यहाँ पे आते हैं एंड कहीं ना कहीं एक तरह से ना आपस में बैठ के जो डिफरेंट इश्यूज़ हैं पूरी इकोनॉमी को, पूरे वर्ल्ड को जो फेस करने पड़ रहे हैं उनको कैसे टैकल किया जाए, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे डिस्कशन होता है। तो ये जो पर्टिकुलर फर्स्ट मूवर्स कोएलिशन था ये लॉन्च किया गया by United States of America and World Economic Forum at C O P twenty six जो ग्लासगो में हुआ था, राइट। UPSC ने देखो 2021 में मेंस में हमसे ये क्वेश्चन भी पूछा था इसके रिगार्डिंग, मतलब इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के रिगार्डिंग नहीं पर इन जनरल कॉप 26 के बारे में। तो कॉप 26 में आप ये पर्टिकुलर इनिशिएटिव भी नोट कर सकते हो। इसके साथ ही देखो कुछ ऐसे इंडस्ट्रियल सेक्टर्स हैं जिनको क्या बोलते हैं हम, हार्ड टू अबेट। अब हार्ड टू अबेट ना एक्चुअल में ये इसे सेक्टर्स को बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसे सेक्टर्स माने गए हैं जहाँ पर अगर हमें ना ट्रांजिशन करना है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे कार्बन बहुत ज़्यादा जनरेट होता है, इस कार्बन को हम डीकार्बोनाइज करना चाहते हैं, तो कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं हमारी इकोनॉमी के अंदर जिनके कॉरस्पॉन्डिंग ये ट्रांजिशन करना काफ़ी टफ है, ठीक है ना, बहुत मुश्किल है। बाकी कुछ ऐसे सेक्टर्स हो सकते हैं जहाँ पर ईजिली हम इस चीज़ को रिप्लेस कर पाएँ, बट कुछ ऐसे सेक्टर्स होते हैं जहाँ पर ये ट्रांजिशन उतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होता। ऐसा क्यों? क्योंकि या तो टेक्नोलॉजी की कमी है, या फिर जब हम ट्रांजिशन करेंगे उसके पीछे की कॉस्ट इतनी ज़्यादा है ना कि वो हमें कहीं ना कहीं रोकती है इन चीज़ों में, बाकी जो नई टेक्नोलॉजीज़ को लेके आने में, कि ज़ीरो कार्बन रिलेटेड जो टेक्नोलॉजीज़ होती हैं उसको अडॉप्ट करने में। तो उनको क्या बोल देते हैं, उनको बोल देते हैं हार्ड टू अबेट सेक्टर। तो ये पर्टिकुलर सेक्टर्स में इनका फोकस है फर्स्ट मूवर्स कोalition का। जैसे फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम सेक्टर हो गया, एविएशन हो गया, chemicals, concrete, shipping, steel, trucking, ये कहीं ना कहीं 30% ऑफ द ग्लोबल एमिशंस को कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर इन सेक्टर्स को हमने काफ़ी हद तक अगर एक तरह से ज़ीरो कार्बन टेक्नोलॉजीज यूज़ यूज़ करते हुए इन चीज़ों को हमने रोक दिया, तो जो हमारा 2070 तक नेट ज़ीरो नेट ज़ीरो ट्रांजिशन का हमारा गोल है उसको अचीव करने में हेल्प हो सकती है। तो कहीं ना कहीं ये जो इंडिया जो फर्स्ट मूवर्स कोalition को ज्वाइन किया है, यहाँ पर यही सारी चीज़ें किस तरह से जो हमारा एनर्जी के रिगार्डिंग इश्यूज थे उनको रिजॉल्व किया जा पाए, तो ये सारी की सारी चीज़ें कहीं ना कहीं ये जो first movers coalition steering board है जो इंडिया ने इसको ज्वाइन किया है उससे इसमें इंडिया काफ़ी अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है scheme for setting up manufacturing zone for power and renewable energy equipment. तो ये जो पर्टिकुलर स्कीम है ना जिसमें डिस्कस किया गया है कि हमें मैन्युफैक्चरिंग जोन्स बनाने हैं पावर के लिए, रिन्यूएबल एनर्जी इक्विपमेंट के लिए, ये पर्टिकुलर मिनिस्ट्री कौन सी है इसके रिगार्डिंग? तो ये मिनिस्ट्री है, ये ज्वाइंट मिनिस्ट्री है, that is ministry of power और साथ ही साथ ministry of new and renewable energy जो एम एन आर ई, ठीक है। तो देखो काफ़ी बार जो UPSC के क्वेश्चंस आते हैं वो मिनिस्ट्री से रिलेटेड ही होते हैं, तो ये पर्टिकुलर मिनिस्ट्रीज आपको पता होनी चाहिए कि कौन सी मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of power and ministry of new and renewable energy. इसके अंदर तीन मैन्युफैक्चरिंग जोन्स बनाने की बात करी गई है बाय 2026-27। और देखो तीन में भी ना फर्दर डिवीजन हैं, तीन में दो तो ऐसे होंगे जो होंगे ब्राउन फील्ड और जो एक होगा वो होगा ग्रीन फील्ड। ब्राउन फील्ड का मतलब क्या होता है? ब्राउन फील्ड का मतलब होता है कि ऑलरेडी पहले वहाँ पे कंस्ट्रक्शन हो रखी है, ऑलरेडी एक तरह की डेवलप्ड लैंड है, उसके ऊपर हम फर्दर कुछ बना रहे हैं। ग्रीन फील्ड के अंदर बिल्कुल स्टार्टिंग से चीज़ों को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, तो ये फ़र्क हो जाता है ब्राउन फील्ड में और ग्रीन फील्ड में। तो ये जो पर्टिकुलर स्कीम के अंदर हम मैन्युफैक्चरिंग जोन बनाने की बात कर रहे हैं for power and renewable energy, यहाँ पर दोनों टाइप्स के हैं। और देखो नाम में ना पावर भी आ गया, रिन्यूएबल एनर्जी भी आ गया, तो पावर से आप याद रखे हो, रख सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ पावर को, और रिन्यूएबल एनर्जी इक्विपमेंट से याद रख सकते हो ministry of new and renewable energy को। तो दोनों चीज़ें आपके यहाँ पे पर्पज़ यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं देखो नाम से ही आप समझ गए होंगे, ठीक है ना, जो डिफरेंट डिफरेंट हमारे पावर सेक्टर हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर हो गया, इसके अंदर जो डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं, डिफरेंट इक्विपमेंट्स होते हैं, उनको बनाने के लिए हमारे पास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी तो होनी चाहिए ना, ठीक है। तो ये चीज़ इसके अंदर कवर है। और साथ ही साथ देखो यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर के रोल को भी देखा जा रहा है कि प्राइवेट कंपनीज जो है हमारी किस तरह से मैन्युफैक्चरिंग जोन्स के अंदर अपना अपना कंट्रीब्यूशन देख सकती हैं, साथ ही साथ एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे सेटअप किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करी गई हैं। उसके अलावा एक कॉमन टेस्टिंग फैसिलिटी भी होगी, ठीक है ना, तो जो भी प्रोडक्ट्स होंगे उनके अकॉर्डिंगली प्रॉपरली टेस्टिंग हो पाएगी, ठीक है। और इसके अलावा ये भी ध्यान में देने की बात है कि जो हमारे इको सेंसिटिव जोन्स होते हैं ना प्रोटेक्टेड एरियाज़ के, मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल हमारा कोई बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है, अगर वहाँ के कॉरस्पॉन्डिंग कोई इको सेंसिटिव एरिया है, ठीक है, जहाँ पे हमारी इकोलॉजी को अच्छे से प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है, तो उससे इन चीज़ों को अवेयर रखा जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो जब पावर, रिन्यूएबल एनर्जी कुछ इस तरह की चीज़ें बनेंगी तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं जो हमारी वहाँ पे इकोलॉजी है, जो हमारा इन्वायरमेंट है, उसको कुछ हद तक यहाँ पे इम्पैक्ट हो जाए। तो इस वजह से ये इंश्योर किया गया है कि जिस लोकेशन पे ये मैन्युफैक्चरिंग जोन्स बनेंगे for power and renewable energy, उसके रिगार्डिंग ये सारी चीज़ें, मतलब ये जो लोकेशन हो उससे दूर हो। कहीं ना कहीं स्टेट गवर्नमेंट का भी इसके अंदर स्टेक होगा, ठीक है, और साथ ही साथ जॉइंट वेंचर होगा प्राइवेट कंपनीज के साथ, एंड साथ ही एक स्कीम स्टीयरिंग कमेटी और ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एजेंसी इसको की भी कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, ठीक है। तो ये हो गया regarding scheme for setting up manufacturing zone for power and renewable energy equipment.
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट, ठीक है, पी I am भी इसको बोलते हैं। तो पी I am क्या है? पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट यानी कि कुछ इस तरह के रूल्स हो गए that is regarding community based natural resource management. तो सबसे बड़ा आपको पॉइंट अगर यहाँ पे ध्यान रखना है वो है community based natural resource management. देखो जब हम बात कर लेते हैं ना पार्टिसिपेटरी की, वहाँ पे कम्युनिटी को इन्वॉल्व होना ही पड़ता है, ठीक है ना। अब पार्टिसिपेशन हो रहा है, किसका हो रहा है? पूरी की पूरी कम्युनिटी का। तो जब डिफरेंट डिफरेंट स्टेक होल्डर्स को हम इन्वॉल्व कर रहे हैं, एक तरह से डिसेंट्रलाइज मैनर में चीज़ों को लेके आ रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाती हैं, ठीक है ना। और यही पर्टिकुलर चीज़ ना जो हमारी नेशनल वाटर पॉलिसी थी 2002 की, इससे पहले भी हमारे पास 1987 में भी नेशनल वाटर पॉलिसी आई थी। तो जो 2002 की नेशनल वाटर पॉलिसी थी ना, उसके अंदर इस चीज़ को मतलब बोला गया था कि हमें पूरी कम्युनिटी को इसमें अंदर इन्वॉल्व करना पड़ेगा। और यहाँ पर देखो हमारे जैसे हमारे जो किसान भाई हो गए उनका पार्टिसिपेशन आ जाएगा, ठीक है। डिसेंट्रलाइज मैनर में जो हमारी लोकल कम्युनिटी है, जिनको थोड़ा लोकल कंडीशंस का ज़्यादा बेहतर नॉलेज है, वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं गवर्नेंस में इंप्रूव कर सकते हैं। देखो आप जानते हो ना, जो हमारा जनरल स्टडीज़ पेपर टू है मेंस में, उसमें गवर्नेंस अलग से टॉपिक है। और जब आप देखते हो कि गवर्नेंस जब डिसेंट्रलाइज होती है, कहीं ना कहीं उसके मल्टी फैसेटेड एडवांटेजेस होते हैं। जब लोगों को गवर्नेंस के प्रोसेस में इन्वॉल्व किया जाता है तो उसके जो रिजल्ट्स होते हैं वो एक अलग ही दिशा में हमें देखने को मिलते हैं, राइट। और इसी वजह से ये जो इरिगेशन के रिगार्डिंग है उसमें भी हम डिसेंट्रलाइज मैनर को एक्सपेक्ट कर रहे हैं और कम्युनिटी का एक अच्छा खासा रोल इन इरिगेशन मैनेजमेंट हमने इनविसाज किया हुआ है। जो हमारा एक्ट है ना, पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट एक्ट 2007 का, वो भी इन सभी चीज़ों की इंश्योर किया जाता है थ्रू वाटर यूज़ एसोसिएशंस, ठीक है ना। तो इस चीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे कि वाटर यूज़ एसोसिएशंस क्या एग्जैक्टली चीज़ है, ठीक है ना, कि किस तरह से एक तरह की एसोसिएशंस बनाई जाती है इनके अंदर, जो एक तरह की डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटी के अलग अलग मेंबर्स हैं जिनका एक तरह का एक कॉमन इंटरेस्ट होता है, ठीक है, सेम पर्पस के लिए जो काम कर रहे हैं मान लीजिए, तो वो पर्टिकुलर चीज़ें कैसे हेल्प कर सकती हैं इस चीज़ में, तो वो पर्टिकुलर चीज़ें भी यहाँ पे वाटर यूज़ एसोसिएशन इसके अंदर कवर करी गई है। उसके साथ ही ऑब्जेक्टिव्स देखो बहुत सिंपल आप समझ चुके होंगे, जैसे कि इरिगेशन सिस्टम को इसके अंदर एक तरह की सेंस ऑफ ओनरशिप आए। देखो डिसेंट्रलाइज के अंदर यही हो रहा है, जब लोगों को भी ना हम एक तरह से पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं ओनरशिप आ रही है। ऐसा नहीं लग रहा कि ऊपर से बस डिसीजन को थोपा जा रहा है, लोग खुद मतलब डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सेंस ऑफ ओनरशिप आती है। और जब सेंस ऑफ ओनरशिप आती है तो कहीं ना कहीं बेटर रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। ऑपरेशन एंड जो मेंटेनेंस का काम है वो बेटर हो पाएगा, एंड कहीं ना कहीं लोगों के पास जो वाटर रिसोर्सेज हैं उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो पाएगा। कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि जिसको कम चाहिए उसको ज़्यादा दे दिया पानी, जिसको ज़्यादा चाहिए उसको कम मिल रहा हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो प्रॉपर यूटिलाइजेशन इसके अंदर होगा।
बात करें नेशनल वाटर पॉलिसी की 2002 में जो है, ठीक है, तो एक तरह का ये डॉक्यूमेंट है जो अब जो जल शक्ति मिनिस्ट्री है उसके द्वारा फॉर्मुलेट किया गया था। उस टाइम ये मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज इसका नाम था, राइट। एंड ये सारी जो भी डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज है ना वाटर के रिगार्डिंग, उन सभी इश्यूज को किस तरह से टैकल करना है वो यहाँ पे कवर किया गया था। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था, पहली जो नेशनल वाटर पॉलिसी थी वो 1987 में हमने अडॉप्ट करी एंड फर्दर हमने उसमें टाइम के चेंजेस के हिसाब से इस पर्टिकुलर पॉलिसी को हम अपने आप डिफरेंट सिचुएशंस के हिसाब से चेंज भी करते रहे हैं। वाटर यूज़ एसोसिएशन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, और ये डिफरेंट ना इस चीज़ों पे काम करता है। तो I hope आपको पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट समझ आ गया होगा। तो जब भी आप इस तरह का पार्टिसिपेटरी वर्ड देखें, कहीं ना कहीं वहाँ पे लोगों का इन्वॉल्वमेंट होना, कम्युनिटी का इन्वॉल्वमेंट होना और डिसेंट्रलाइज मैनर में चीज़ों का होना, गवर्नेंस में उनका पार्टिसिपेशन बढ़ना, ये सारी चीज़ें आप इस चीज़ के साथ रिलेट कर सकते हो, राइट। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है United Nation experts call upon nations to tap unconventional water resources. देखो पॉइंट क्या है, अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज, ठीक है ना। तो अनकन्वेंशनल वर्ड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो देखो पहले इसी को समझ लेते हैं कि अनकन्वेंशनल, इसको नॉन कन्वेंशनल भी बोल सकते हैं। तो अनकन्वेंशनल के अंदर ना डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि सेलाइन वाटर हो गया, ब्रैकिश वाटर हो गया, एग्रीकल्चर ड्रेनेज हो गया, या फिर जो हमारा वेस्ट वाटर एफ्लुएंट्स हो गए उनको, चाहे वो ट्रीटेड हो चाहे अनट्रीटेड हो। तो ऑल्दो देखो ये सारे के सारे जो वाटर हम डिस्कस कर रहे हैं ये ख़राब क्वालिटी के हैं थोड़े से, मतलब बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं। तो इस वजह से हम किस तरह से इस वाटर को यूज़ कर सकते हैं थ्रू डिफरेंट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, तो इसकी बात यहाँ पे करी गई है। तो जो यूएन के एक्सपर्ट्स हैं ना, उन्होंने अलग अलग नेशंस को एक तरह की ना एक तरह की बुक बना दी गई है। बुक क्या है? अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज। बुक का भी यही नाम है, ठीक है ना, आप यहाँ पे देख सकते हो अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज। तो इसके अंदर बताया रखा है कि किस तरह से अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज को हम टैप कर सकते हैं, किस तरह से उनको ना यूज़ किया जा सकता है, and they can help us in solving many different problems. बात करें देखो क्या क्या डिस्कस्ड है फर्दर इस बुक के अंदर, तो छः ब्रॉड कैटेगरीज हैं, जैसे कि क्लाउड सीडिंग हो गया, रेन इन्हेंसमेंट हो गया, फॉग हार्वेस्टिंग, इसके थ्रू किस तरह से हम वाटर को हार्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। माइक्रो कैचमेंट रेन वाटर, तो कहीं ना कहीं ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है ये भी माइक्रो कैचमेंट की बात करिए कि छोटे छोटे एरियाज में हो, ठीक है। साथ ही साथ डीसेलिनाइजेशन, जहाँ पे जिन एरियाज पे सेलिनिटी बढ़ चुकी है उनको कम करना, वहाँ पे सॉल्ट्स को रिमूव करना। फ्रेश वाटर और ब्रैकिश वाटर, चाहे वो ऑफशोर हो या ऑनशोर, यानी कि जो ना अंदर हो सी के एंड कॉरस्पॉन्डिंग जो उसके बिल्कुल बॉर्डर्स पे हो, उसके रिगार्डिंग किस तरह से इसको टैप किया जा सकता है, वाटर का रीयूज़ करना। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स हैं जो आप अपने आंसर्स में डेफिनेटली कोट कर सकते हो। और ये जो आप यूएन के रिगार्डिंग ये रिपोर्ट है ना अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज, इसको भी अपने आंसर्स में कोट कीजिए, कहीं ना कहीं आपकी जो मेंस के आंसर में जब वैल्यू एडिशन होगी उसमें ये चीज़ बहुत हेल्प कर सकती है। उसके अलावा ठीक है, किस तरह से और भी चीज़ें जैसे micro scale capture of rain water, ये चीज़ें भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें रिगार्डिंग अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज के बारे में यहाँ पे डिस्कस करी गई हैं। कुछ स्ट्रेटजीज भी रिगार्डिंग भी डिस्कस किया गया है, ठीक है ना, कि किस तरह से मल्टी डायमेंशनल अप्रोचेस का यूज़ किया जा पाए, क्लाइमेट चेंज को वाटर स्कारसिटी के साथ जोड़ के देखा जाए। ये जो देखो ज़्यादातर लाइफ की प्रॉब्लम्स है ना, जो वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स हैं, इनको जब हम साइलोज में देखते हैं, अलग-अलग देखते हैं, तो शायद इनके सोल्यूशंस ढूंढने हमारे लिए मुश्किल हो जाते हैं। पर जब इनको हम सारे कंबाइन करके देखते हैं, सारे देखते हैं कि अच्छा एक प्रॉब्लम को सॉल्व करें, तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि मल्टीपल प्रॉब्लम्स उसी के साथ सॉल्व हो सकती हैं। तो जब इस तरह से चीज़ों को करेंगे ना, तो हमारा पॉसिबिलिटी रहती है कि हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स को अपनी वर्ल्ड में से एलिमिनेट कर पाएँ। तो ये चीज़ भी यहाँ पे accordingly as a strategy for किस तरह से अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज के रिगार्डिंग ये स्ट्रेटजी है वहाँ पे डिस्कस करी गई है। तो ये हो गया रिगार्डिंग अनकन्वेंशनल वाटर रिसोर्सेज। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है रिगार्डिंग पांतानाल वेटलैंड। देखो ध्यान क्या रखना है, पहली बात तो कि पांतानाल वेटलैंड है क्या। हाँ देखो पांतानाल वेटलैंड है तीन कंट्रीज के अंदर, ब्राज़ील, पेरुग्वे एंड बोलीविया। ज़्यादातर पार्ट इसका ब्राज़ील में आता है, पर ये तीनों कंट्रीज़ के आपको नाम पता होने चाहिए, that is Brazil, Paraguay and Bolivia. और ये ना कंसिडरिंग ये तीनों की तीनों जो कंट्रीज़ हैं वो साउथ अमेरिका में है, राइट। और ये वर्ल्ड का one of the largest tropical wetland है। आप जानते हो कि जो ट्रॉपिक्स के अंदर ही आते हैं ना ये जो कंट्रीज़ हैं ब्राज़ील वगैरह, तो ये जो पर्टिकुलर वेटलैंड हुआ ना, ये पर्टिकुलर वेटलैंड ये वर्ल्ड के one of the largest tropical wetlands में से आता है। साथ ही साथ ये एक फ्रेश वाटर वेटलैंड है, ठीक है। और अब ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि कहीं ना कहीं ना इसके भी ऊपर रिस्क आ चुका है, जैसे कि क्लाइमेट चेंज क्या हो गया, ठीक है। आप जानते हो कि हर साल ना हमें कहीं ना कहीं अमेज़न के जंगलों में आग की खबरें सुनती है कि वहाँ पे फायर हो लग गई और फायर की वजह से वहाँ पे डिफॉरेस्टेशन हो गया, कहीं ना कहीं सूखा पड़ गया। ये सारे थ्रेट्स अमेज़न को तो इम्पैक्ट कर ही रहे हैं, साथ ही साथ ये पांतानाल वेटलैंड है उसको इम्पैक्ट कर रहे हैं। और पांतानाल वेटलैंड ना दरअसल में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी आता है। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो ये पर्टिकुलर वेटलैंड कितना इंपॉर्टेंट है। तो चार पांच पॉइंट ध्यान में रखने हैं, कौन सी कंट्रीज़ में ये लोकेटेड है, फ्रेश वाटर है, ठीक है ना, साउथ अमेरिका में है, one of the world's largest tropical है, एंड क्या क्या इसके इश्यूज हैं, एंड ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आता है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वेटलैंड है वर्ल्ड का, काफ़ी बार ना न्यूज़ में भी ये चीज़ सुनने को मिलती रहती है दो चार महीने के बाद ही, तो आप इस वेटलैंड के बारे में भी अच्छे से जान सकते हो, राइट।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.